Yo, what's up everyone? बस मैं एक बार जल्दी से देख लूंगा मैं लाइव आ गया हूं या नहीं, उसके बाद we'll start. Let me just see on Unacademy CA Foundation Pro YouTube channel. क्या मैं प्रो वाले चैनल पे लाइव आ गया हूं? Let me just see, क्या मैं प्रो वाले चैनल पे लाइव आ गया हूं? हूं, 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 हूं। अरे दिख नहीं रहा। ओ यस, मैं प्रो वाले चैनल पे तो लाइव आ चुका हूं। That's great, that's great. अब मुझे बस ये देखना है कि क्या मैं Unacademy CA Final वाले चैनल पर लाइव आ गया हूं या नहीं। अगर मैं वहां पर भी लाइव आ गया हूंगा then हम लोगों को रोकने के लिए और कुछ नहीं रखा होगा। And yes, I am live on Unacademy CA Final channel as well. So good evening everyone, good evening, good evening, good evening, yo, good evening everyone. मैं एक बार जल्दी से देख लेता हूं यहां पर कितने सारे लोग आए हुए हैं। ऑलराइट, गौरव, भावना, मुकेश, राहुल, ब्रजेश, धार्मिक, रश्मि, प्रिया, समृद्धि, नेजुको, ओहो, प्रियंका, श्रीराम, ऋषिकेश, सागर, साक्षी, डेजी, ब्रजेंद्र, लक्ष्य, पीयूष, कंचन, दीपांशी, अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग। और बहुत तेजी से चैट बढ़ रही है। And Shreya Patil, Navjot, Debojit, Rahul, Nikhil, Jatin, Priyanka, this is this is amazing. Lucifer the devil is also here, Navdeep Kaur is also here, and that is seriously amazing. Good evening everyone, and I hope कि आज जो चीजें मैं आप लोगों को यहां पर बताने वाला हूं, आप लोग चाहे Unacademy CA Foundation वाले चैनल पे हैं या आप CA Final वाले चैनल पे हैं या आप फाउंडेशन के स्टूडेंट हैं, चाहे आप CA Final के स्टूडेंट हैं, और अगर यहां पर आज कोई ca intermediate का भी स्टूडेंट आया है तो ये आप लोगों के लिए भी आज जो कुछ भी मैं बताने जा रहा हूं वो सब बहुत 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 ज्यादा हेल्पफुल होने वाला है। बट सबसे पहले एक छोटी सी चीज के बारे में आप लोगों को बता देता हूं, and that is the Unacademy platform, that is the Unacademy website. So this is the Unacademy platform और दी अनअकैडमी वेबसाइट जो आप लोग मेरे पीछे देख रहे हैं। यहां पर जब आप लोग आएंगे तो आप लोग अगर सब्सक्रिप्शन ले लेते हैं तो आपको बहुत सारे courses absolutely free of cost मिल जाते हैं, और यहां पर फ्री क्लासेस भी चलती हैं, पेड क्लासेस भी चलती हैं, and you get lot of things over here. आप लोग क्योंकि ca के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, मैं ये सेशन ca के स्टूडेंट्स को प्राइमरीली एड्रेस कर रहा हूं, तो आप लोगों के लिए यहां पर अनअकैडमी की वेबसाइट पर आकर आपको स्टार्ट लर्निंग पर क्लिक करना होगा कंपेरेटिव एग्जाम्स के अंदर। उसके बाद आप ca पर क्लिक करिएगा, फिर आपका जो भी गोल हो, CA Foundation हो, ca intermediate हो, फाइनल या फाइनल ग्रुप वन या फाइनल ग्रुप टू, जो भी आपका गोल है आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर CA Foundation एक बार करके दिखा देता हूं। जैसे ही आप CA Foundation पर क्लिक करते हो तो ये CA Foundation का होम पेज आ जाता है अनअकैडमी की वेबसाइट पर। इसमें जब आप लोग स्क्रॉल करोगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर आपको क्या क्या मिलता है। So you can see that these are the live classes that are going on right now. You get to prepare with a lot of top educators and you get a lot of batches for syllabus completion as well. This is true for all the categories which are available on Unacademy, चाहे वो CA Foundation हो, इंटरमीडिएट हो, फाइनल हो, कुछ भी हो। आप अगर पेड सब्सक्रिप्शन ले लेते हो तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल चीज हो जाती है, क्योंकि अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन में दो टाइप के सब्सक्रिप्शन हैं, एक है प्लस सब्सक्रिप्शन, दूसरा है आइकॉनिक। प्लस में आपको इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स मिलते हैं, इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस मिलती हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज एंड पीडीएफ्स मिलते हैं।
live test and quizzes मिलती हैं और आइकॉनिक में इन सभी चीजों के साथ साथ आपको personal coach, printed books, progress tracker और डेडिकेटेड डिस्कशन चैनल भी मिलता है। जब आप सेलेक्ट प्लस पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ये वाला पेज खुलेगा। आप यहां पर मेरा कोड यूज कर सकते हैं एंड व्हाट्स माय कोड? निष्ठेन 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 बोलो, निष्ठेन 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 बोलो, निष्ठेन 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 बोलो, निष्ठेन निष्ठेन निश निष्ठेन। मेरा कोड निष्ठेन यूज करके आपको फ्लैट 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। सिमिलरली आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में भी you can, you can go for my code और यहां पर आपको फ्लैट 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो you can take the subscription as per your will. And this code is not just applicable for CA foundation, intermediate और final, this code is applicable for all the categories which are available on Unacademy's platform. तो आपका कोई भी दोस्त, यार, भाई, बहन, प्यार, रिश्तेदार कोई भी हो तो आप उसको अनअकैडमी के बारे में बताएं। वो जिस भी फील्ड की तैयारी कर रहे हैं उस फील्ड की क्लासेस अनअकैडमी में मिल जाएंगी और वहां पर आप उनको अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए कह सकते हैं। And you can offer them my code nish10 which will get them 10% discount. और अब हम लोग स्टार्ट करते हैं सर आज का मुद्दा। कितने सारे लोग हो गए हैं, let me see, let me see CA, uh, CA final channel पे I can see 29 people are watching and uh, how many people are watching on CA Foundation Pro YouTube channel? Let me see, let me see, let me see. कितने लोग देख रहे हैं? Oh my God, 292 people are watching. That is amazing, that is amazing. चलो सर, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को, मतलब आगे बढ़ने से पहले का मतलब ये मत समझना कि यहां पर मैं कोई और चीज बकवास करने वाला हूं या यहां पर मैं कुछ और बोलने वाला हूं। Just listen to me very very carefully, क्योंकि अब मेरे मुंह से निकला हुआ एक एक अल्फाज, एक एक शब्द, एक एक लफ्ज आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रूव करने वाला है। ठीक है, so before I get into CA final and before I get into why it took me 9 attempts to clear CA final, let me tell you a little bit about myself. ठीक है, मैंने क्लास 11th में सीबीएसई बोर्ड में साइंस ली थी क्योंकि मैं इंजीनियर बनना चाहता था। ठीक है, मैं इंजीनियर भी क्या, मैं बचपन से एक्टर बनना चाहता था। ठीक है, और चाहता था क्या, मैं अभी भी बॉलीवुड का एक्टर बनना चाहता हूं। ठीक है, तो मैं चौदह साल का था and on my fourteenth birthday I told my dad that dad I wanted to, you know I want to be an actor. And dad said कि are you sure about it? क्योंकि uh, मैंने कहा हाँ, मैं मैंने कई सारे थिएटर प्लेस किए हैं स्कूल में और uh, बड़ा मजा आता है। समर वेकेशन में भी you have you had made me join that theatre workshop, तो उसमें बहुत मजा आया था। तो पापा ने कहा कि उसमें कितनी बार रिहर्सल होता है, सेम चीज बार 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 बोलनी है, होती है, तो are you fine with that? मैंने कहा मुझे हर हर रीटेक में, हर टेक में बहुत मजा आता है। तो he said okay. मैं चौदह साल का था तो उस समय मैं क्लास एट में था एंड he said okay, तो तुम्हारा जो एडमिशन है वो यहां से हटवा के हम पुणे के एक फिल्म स्कूल में करवा देते हैं।
मैंने कहा यार लेकिन जो मेरी पढ़ाई है वो, तो बोले नहीं तो तुम्हें तो एक्टर बनना है ना, तो तुम पुणे वाले फिल्म स्कूल में चले जाओ, वहां पर फिल्म की पढ़ाई करो और एक्टिंग की पढ़ाई करो और फिर एक्टर बन जाना। मैंने कहा नहीं, मैं अपना स्कूल पूरा करना चाहता हूं, मतलब मैं स्कूल पूरा करके उसके बाद जो भी ग्रेजुएशन वगैरह होती है, उस समय तो मुझे नहीं मालूम था, I was highly I was hardly a kid, eighth standard में था, मुझे मालूम नहीं था उस समय कुछ। तो मैंने कहा नहीं नहीं, मैं ट्वेल्थ तक तो पढ़ूंगा स्कूल में और उसके बाद जो भी बेसिक बेसिक एजुकेशन जो भी होती है वो मैं पूरी करूंगा, उसके बाद मैं एक्टिंग में जाऊंगा। मैंने कहा ठीक है, तो माय डैड एग्री। फिर एट्थ में ही, क्लास एट्थ में ही टुवर्ड्स द एंड मेरा इंटरेस्ट डेवलप होने लग गया कोडिंग में, ठीक है। उस समय हम लोग जो लैंग्वेज स्कूल में सिखाई जाती थी वो होती थी जी डब्ल्यू बेसिक, और जी डब्ल्यू बेसिक में मैंने कोडिंग करनी शुरू की तो मुझे बहुत मजा आने लग गया। And I wanted to become, I decided I wanted to become a software engineer. तो डैड सेड ओके। नाइन्थ में मैं चला गया था DPS Noida, and classes ninth से लेकर क्लासेस ट्वेल्थ की पढ़ाई मैंने डीपीएस नोएडा से की है। और इलेवेंथ में मैंने ऑब्वियसली साइंस ऑप्ट आउट कर ली थी क्योंकि मैं इंजीनियर बनना चाहता था। I wanted to be a software engineer, right. So eleventh में I opted for science and उस समय अनअकैडमी नहीं था, तो उस समय जो भी आईआईटी जेईई की बेस्ट कोचिंग होती थी वो उसमें पापा ने एडमिशन करा दिया। मैंने कहा बहुत बढ़िया, उसमें एडमिशन चल रहा है। पहली क्लास फिजिक्स की और उसमें एक टॉपिक आया वेक्टर्स, ठीक है। फिजिक्स की पहली क्लास, उसमें टॉपिक आया वेक्टर्स। मैंने क्लास की, मुझे बहुत मजा आया, that was a very interesting topic. और क्लास खत्म करने के बाद दो घंटे की क्लास होती थी, दो घंटे की क्लास खत्म करने के बाद सर ने एक पेपर दिया और uh, सब पूरी क्लास को एक पेपर बांटा। वो पेपर बेसिकली असाइनमेंट था, उसमें दस या बारह क्वेश्चन से, दस बारह पंद्रह क्वेश्चन से वेक्टर्स के। एंड uh, मैं वापस हॉस्टल गया and I wanted to solve them and I could not solve them. मैं उन क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाया, ठीक है। तो the first thought that entered my mind was maybe I didn't understand the concept clearly, maybe ये कॉन्सेप्ट मुझे कायदे से समझ में नहीं आ पाया। तो मैं अगले दिन मैंने और कोई क्वेश्चन नहीं देखा, पहला क्वेश्चन देखा, हाँ नहीं हो पा रहा, दूसरा क्वेश्चन देखा नहीं हो पा रहा, तीसरा देखा नहीं हो पा रहा, अरे यार ये तो मैं, मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आया, ठीक है। मैंने कहा मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आया। ये मैंने अपने बारे में अजम्पशन बना लिया कि मुझे तो कुछ समझ में ही नहीं आया। मैं अगले दिन क्लास में जाके फिर से उन फिजिक्स के सर के पास गया, मैंने कहा सर मुझे वेक्टर्स दोबारा पढ़ा दीजिए। I never said कि सर मुझे इन क्वेश्चंस में प्रॉब्लम आ रही है, can you please help me out with these questions, ठीक है। मैंने कहा सर मुझे वेक्टर्स कायदे से समझ में नहीं आया, आप मुझे दोबारा पढ़ा दीजिए। एंड he said कल ही तो तुमने क्लास की थी, सबसे आगे बैठे थे। मैंने कहा यस सर। कहते कल तो जब क्लास में हम पढ़ा रहे थे तुम तुमको सब समझ में आ रहा था। मैंने कहा यस सर। कहते अब तुम कैसे कह सकते हो कि समझ में नहीं आया? मैंने कहा सर क्वेश्चंस नहीं हो रहे मुझसे। अच्छा ट्राई करो, दोबारा ट्राई करो। मैंने कहा सर मैंने बहुत ट्राई किया, नहीं हो रहे। अच्छा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, अभी कुछ नए बच्चे आए हैं, उन नए बच्चों के लिए मैं एनीवे वो वेक्टर्स की बेसिक क्लास दोबारा लेने वाला हूं, तो तुम उनमें आ जाना। मैंने कहा done sir, done sir, done sir, done sir, ठीक है। निर्धारित समय पर, निर्धारित स्थान पर मैं दोबारा पहुंचा और मैंने वेक्टर्स की फिर से क्लास की। मैं फिर वापस हॉस्टल पहुंचा और फिर मैं उन क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाया।
मैं अगले दिन फिर से गया सर के पास, मैं कहा सर मुझे एक बार फिर से पढ़ना है। मैंने कहा सर मैं मुझे एक बार फिर से पढ़ना है, मुझे एक बार वेक्टर्स फिर से पढ़ना है आपसे, तो आप मुझे एक बार फिर से पढ़ाइए। ठीक है भाई, उधर उस वाले सेंटर में सर ने बता दिया उस वाले सेंटर में एक क्लास मेरी चलने वाली है, नया बैच शुरू हो रहा है, वेक्टर्स की पहली क्लास है, आ जाना। ऐसे करते करते वेक्टर्स की बेसिक क्लास में मैंने 3 या 4 बार पूरा पूरा मैं बैठा हूं, पूरे पूरे 2 घंटे की क्लास, जो टॉपिक 2 घंटे का था मैंने उसमें 10 घंटे तो सिर्फ क्लास में बैठने में, अ, you know spend किए। और जब मैं फिर से पहुंचा क्लास में, किसी और क्लास में कि हाँ बेसिक्स ऑफ वेक्टर्स की क्लास चल रही है, तब सर ने मुझे पकड़ा और बुरी तरह से डांटा। कहते तू पढ़ क्यों नहीं रहा है? मैंने कहा सर पढ़ तो रहा हूं, आपकी सारी क्लासेस मैंने अटेंड की है। कहते भाई क्लासेस अटेंड करने में और पढ़ने में फर्क नहीं होता, तू आके यहां पर क्लासेस अटेंड कर रहा है, ठीक है, हर क्लास में आ जाता है, कोई भी वेक्टर्स की क्लास होगी आके बैठ जाएगा यहां पर, सबसे आगे वाली सीट पे लेके बैठ जाएगा, उसके बाद घर जा, उसके बाद हॉस्टल जाके या घर जाके पढ़ता नहीं है, ये जो क्वेश्चंस हो रहे हैं वो हो क्यों नहीं पा रहे हैं तेरे से? मैं कहा सर नहीं हो पा रहे। मतलब तो तू यहाँ, तू यहाँ क्लास में नहीं बैठेगा, जाके पढ़ाई कर अपनी, हॉस्टल जा और पढ़ाई कर। ऐसा मुझे बहुत बुरा लगा, मुझे लग गया बहुत ज्यादा बुरा। मैंने कहा यार how can a teacher talk to me like this and how can a teacher stop me from entering his class when I am not talking. अच्छा, स्कूल की मेंटालिटी, स्कूल की मेंटालिटी क्या होती है? अगर हम इनडिसिप्लिन्ड हैं, अगर हम बातें कर रहे हैं, अगर हम क्लास को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तब तो टीचर हमें क्लास में आने से रोके, ठीक है। लेकिन क्या मैंने वो सब कुछ किया? ना, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। All I did was attend his class for the same topic multiple number of times. So मैंने गलत क्या किया? मुझे अगर समझ में नहीं आ रहा तो फिर क्या प्रॉब्लम है? I realize my problem later on. I realize my problem कि जब मुझसे क्वेश्चन नहीं हुआ तो ना तो मैंने अपने नोट्स पलट के देखे, ठीक है, ना मैंने एक बार रिवाइज किया कि सर ने क्या पढ़ाया है। मैंने सिंपली मान लिया कि ये मुझे समझ में नहीं आया और मैं उसी टॉपिक की क्लास करने के लिए फिर से अगले दिन चला गया। नाउ आप में से कई सारे लोग ऐसे हैं, <clears throat> आप में से कई सारे लोग ऐसे हैं जो ये चीज यहां पर कर रहे हैं, चाहे आप फाउंडेशन के स्टूडेंट हो, चाहे आप इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हो, चाहे आप फाइनल के स्टूडेंट हो, आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ये चीज कर रहे हैं। मुझे ये टॉपिक समझ में नहीं आया, मैं इसकी क्लास एक बार फिर से करके देखता हूं। सारा कंटेंट यहां पर एब्सोल्युटली फ्री है। अ, अगर आप प्लस के भी स्टूडेंट हैं, अनअकैडमी प्लस के स्टूडेंट हैं, तो रिकॉर्डिंग देखने पर आपके पास कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आप जितनी मर्जी बार चाहे रिकॉर्डिंग देख सकते हैं। लेकिन वो रेस्ट्रिक्शन, वो, अ, वो जो, you know, वो आजादी है, वो आपको एक पर्पस के लिए दी हुई है और आप उसका मिसयूज कर रहे हैं।
You know वो पर्पस क्या है? पर्पस ये है कि मैंने क्लास देखनी शुरू की, ठीक है, घंटी बज गई, कोई एक कुछ कुछ हो गया, ठीक है, there's some emergency and I have to attend to that emergency, then I cannot, then I should not be able to you know have this in mind कि यार मैं तो क्लास दोबारा देख नहीं पाऊंगा क्योंकि अनअकैडमी वाले तो मुझे एक से ज्यादा व्यू नहीं देंगे। You understanding my point? ये व्यूज पे रेस्ट्रिक्शन न लगाने का एकमात्र रीजन है कि आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, अपने कंफर्ट, अपने कंफर्ट लेवल के हिसाब से जितनी बार आप लेक्चर को चाहें उतनी बार आप देखें, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप इस फैसिलिटी को मिसयूज करें, ठीक है। क्योंकि ये वाली गलती मुझसे हुई थी, ये वाली गलती मुझसे सिर्फ वेक्टर्स में नहीं हुई। मैं आपको ये वेक्टर्स वाली स्टोरी बता क्यों रहा हूं? क्योंकि sir this is a kind of person I was, this is a kind of person I was till my ninth attempt of CA final. Can you imagine that? जो चीज मुझे क्लास इलेवेंथ में समझ जानी चाहिए थी वो मैं नहीं समझ पाया क्योंकि कोई मुझे बता नहीं पाया, या अगर कोई बता पाया तो शायद उसने उस तरीके से नहीं बताया कि जो मैं समझ पाऊं। लेकिन यहां पर मैं आ रहा हूं आप लोगों को बताने के, अगर आप लोगों को कोई चीज एक बार में क्लास लेने के बाद आपको लग रहा है कि हाँ मुझे कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, और अगर आपने क्वेश्चन किया, क्वेश्चन आपको नहीं समझ में आ रहा, तो सर इसका मतलब ये नहीं कि आपको उस कॉन्सेप्ट की क्लास दोबारा करने की जरूरत है। मैंने ये सेम चीज CA Final में इतनी बार की है कि आप लोग सोच नहीं सकते हो, ठीक है, इतनी बार की है, and I am pretty sure आप लोग CA Foundation लेवल से ऐसी चीज कर रहे हो, ठीक है। हेल, मैंने तो ये वेक्टर्स वाली जो चीज है वो तो एक ही टीचर की क्लास बार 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 की थी। पता है CA Final में आके क्या किया था? CA Final में आके, आके तो मैंने इतने टीचर्स बदले थे जो आप लोग सोच नहीं सकते हो। CA Final में आकर मैंने पढ़ाई छोड़ के सारे कर्म किए थे, ठीक है। मैं टीचर्स को जज करने लग गया था। CA Final में आके I had actually started judging the teachers. और ये मैं क्यों इतना आउट लाउड कह रहा हूं? Because I feel the students, आप लोग, आप लोग तो मुझसे भी ज्यादा जजमेंटल हो यार, आप लोग मुझसे भी ज्यादा जजमेंटल हो। मेरे को सीरियसली ये फील होता है कई बार। अभी रिसेंटली एक दो हफ्ते पहले हम लोगों का अनअकैडमी प्लस पर CA Foundation का बैच स्टार्ट हुआ, ठीक है, और आप लोग सब अच्छे खासे मतलब CA Foundation कर रहे हो, CA Final कर रहे हो, इंटरमीडिएट कर रहे हो, and you know the fact that every teacher teaches in a certain manner. उसका अपना एक सीक्वेंस होता है, उसका अपना एक पढ़ाने का तरीका होता है, वो अपने तरीके से आपको पढ़ाता है, वो सारी चीजें पढ़ाता है लेकिन वो अपने तरीके से पढ़ाता है, ठीक है। मेरी पहली क्लास के एंड में किसी एक स्टूडेंट ने मुझसे कहा, क्या कर रहे हो, सिस्टमैटिक तरीके से क्यों नहीं पढ़ा रहे, सिस्टमैटिक तरीके से पढ़ाओ। मैंने कहा भाई ये ca बन भी पाएगा कभी? मैं तो चलो नाइन्थ अटेम्प्ट के बाद फिर भी बन गया, तू बन भी पाएगा कभी? तू इतना ज्यादा जजमेंटल वो भी पहली क्लास में हो रहा है। मैं इसलिए कह रहा हूं कि यार आप लोग तो मुझसे भी ज्यादा जजमेंटल निकल रहे हो, आप लोग तो हर कदम पे टीचर को जज कर रहे हो और उसके बाद फिर आप क्लासेस बदल ले रहे हो। This is not right, this is not, this is so not right. Input tax credit CA final के इनडायरेक्ट टैक्सेशन में एक टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है।
ठीक है, listen to me very very carefully. CA final में आ, एक पेपर होता है इनडायरेक्ट टैक्स लॉज, जितने भी स्टूडेंट्स को नहीं पता मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं। आ, उसमें एक टॉपिक होता है input tax credit, that is a huge topic, huge, बहुत बड़ा टॉपिक होता है। ठीक है, मैंने उसकी क्लास की, मैंने उसके क्वेश्चंस किए, क्वेश्चंस मुझसे नहीं हुए। फिर मैंने दूसरे, फिर मैंने उसी टीचर की फिर से क्लास देखी, फिर मुझे सब समझ में आ गया, मुझसे क्वेश्चंस नहीं हुए, मैंने टीचर बदल दिया। आज यूट्यूब पे इनपुट टैक्स क्रेडिट जीएसटी आप डालोगे तो कितने वीडियोस आपको मिल जाएंगे absolutely free of cost, explaining to you from the very basic to the very advanced concept of input tax credit. You only tell me, दस बीस पता नहीं कितने सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, और यही वाली चीजें मैं करता था। मैं टॉपिक्स, मैं एक एक टॉपिक के लिए मल्टीपल टीचर्स को रेफर करता रहता था, करता रहता था, करता रहता था, और मैं क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं करता था। ठीक है, एक चीज तो ये हो गई। एक चीज सबसे बड़ी चीज तो ये हुई कि यार मल्टीपल क्लासेस, सेम टॉपिक की मल्टीपल, मल्टीपल क्लासेस ली, भले ही सेम टीचर के लिए हो चाहे अलग-अलग टीचर्स के लिए हो, उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सेम टॉपिक की मल्टीपल क्लासेस लेने का कोई फायदा नहीं होता है। ठीक है, आपने अगर किसी भी एक टीचर की क्लास ले ली, आपने उससे अपने नोट्स बनाया, आप उससे क्वेश्चन सॉल्व करके देखो। एक सेकेंड, अब मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना आप लोग। यहां पर कई बार क्या होता है ना, हमारे दिमाग में आता है कि सर अब इसका सॉल्यूशन क्या है। ठीक है, अब इसका सॉल्यूशन क्या है। मैं आपको इसका सॉल्यूशन बताऊं, सुनने में थोड़ा सा अजीब लगेगा, लेकिन इसका सॉल्यूशन समझना। सर कोई भी प्रैक्टिकल सब्जेक्ट ना कंप्लीटली किसी के समझाने से या कोई किताब में उसकी थ्योरी पढ़ने से पूरी तरह से समझ में नहीं आ सकता। ठीक है, I realise it much later, I realise it much later. ठीक है, आपको कोई, कोई भी एक टॉपिक है, राइट, कोई भी एक टॉपिक है, आपको कोई टीचर उसको दो घंटे लगाकर समझा दे, आप उसकी बेसिक से बेसिक लेवल की बुक खरीद के उसको पढ़ते रहो, लेकिन जब तक, लेकिन उसके बावजूद कोई दो चार क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो आप सॉल्व नहीं कर पाओगे। ऐसे मोमेंट पे हमें क्या लगता है कि हमें कॉन्सेप्ट कायदे से समझ में नहीं आया। Now let me tell you one very important thing which nobody tells you. ठीक है, कॉन्सेप्ट समझने के दो पहलू होते हैं। पहला पहलू क्या होता है कि आपने उसकी थ्योरी पढ़ी, आपने किसी टीचर की क्लास ली, ठीक है, और उन टीचर ने जितना भी अपने बेस्ट पॉसिबल तरीके से आपको पढ़ाया, आपने थ्योरी पढ़ी, आपने अपने बेस्ट पॉसिबल तरीके से उसको समझा। पता है जो दूसरा पहलू होता है उसके बारे में कोई बात नहीं करता। और दूसरा पहलू होता है कि सब कुछ पढ़ने के बावजूद कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स होंगे उस पूरे कॉन्सेप्ट में, उस पूरे टॉपिक में कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स होंगे जो आपको सिर्फ क्वेश्चन के थ्रू ही समझ में आएगा। ठीक है, अगर सीधी उंगली से घी ना निकले तो उंगली को टेढ़ा करना पड़ता है। तो अगर कॉन्सेप्ट समझने से क्वेश्चन नहीं हो रहा तो क्वेश्चन पढ़ के कॉन्सेप्ट को खोदना शुरू करो।
I did that only जब मेरा फाइनली जाके CA Final क्लियर हो पाया। जब इनपुट टैक्स क्रेडिट इतना सब कुछ देखने के बाद मुझे नहीं समझ में आ रहा था, तो यार आजकल तो हर किताब में सॉल्व्ड क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, एग्जाम में आए हुए सॉल्व्ड क्वेश्चंस होते हैं। मैंने उन क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखना शुरू किया और सॉल्यूशन देखते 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 एक एक चीज मुझे पता चलती गई, हाँ यार ये तो पढ़ा था, ये तो वो था, ये अच्छा इसकी लिंकिंग ऐसे होती है। The point where we lack is the linking of the concepts in a topic and question CA के लेवल में ऐसे ही आता है। CA के लेवल में क्वेश्चन आपका डायरेक्टली नहीं आता। आई I am I am जितने भी लोग CA Final पर देख रहे हैं, मैं आप लोगों को बता देता हूं, मैं CA Foundation के स्टूडेंट्स को बिजनेस, मैथमेटिक्स, लॉजिकल रीजनिंग और स्टैटिस्टिक्स बताता हूं, ठीक है, पढ़ाता हूं। और मैं ऑलमोस्ट हर क्लास में बोलता हूं, मैं ऑलमोस्ट हर क्लास में बोलता हूं यार कि सिर्फ ऐसे ऊपर ऊपर से देखने से नहीं होगा, आपको उसको, आपको क्वेश्चन के अंदर घुस के उसको समझना होगा, ठीक है। And there be many concepts, and there be many concepts जो आपको क्वेश्चंस के थ्रू, क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखने पर आपको पता चलेगा कि अच्छा इसका सॉल्यूशन ऐसे होगा। और जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तब जाकर आपको कॉन्फिडेंस आएगा और तब जाकर आपको उस टॉपिक का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा। सेकंड चीज, एक और चीज इसी के अंदर एक दूसरी चीज जुड़ी हुई है। जब आप ऐसा कर रहे होगे तो आपको दो क्वेश्चंस एग्जैक्टली सेम मिल जाएंगे, दो क्वेश्चंस आपको मिलेंगे एग्जैक्टली सेम, लेकिन उनके सॉल्यूशन का करने का तरीका अलग-अलग होगा। और वहां पर आप हो जाओगे भयंकर कंफ्यूज। आप बार-बार दोनों क्वेश्चंस को मिलाओगे, अरे यार बिल्कुल सेम तो है, बिल्कुल तो सेम है, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है, फिर भी आंसर अलग क्यों आ रहा है, फिर भी दूसरी तरीके से क्यों किया हुआ है, फिर भी आंसर अलग क्यों आ रहा है, दूसरी तरीके से क्यों दिया हुआ है, क्या बुक में कोई मिसप्रिंट है? The answer is no, the answer is no. दोनों क्वेश्चंस को अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि एक कोई छोटा सा पॉइंट, एक कोई छोटा सा पॉइंट किसी एक क्वेश्चन में चेंज कर दिया गया है, जिसकी वजह से पूरा क्वेश्चन बदल गया है। This happens in CA Final, this happens in CA Intermediate, this happens in CA Foundation as well. अब आप लोग कंपेटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, कंपेटिटिव एग्जाम्स में ऐसा बहुत होगा, हर क्वेश्चन में एक छोटा सा ट्विस्ट और पूरा क्वेश्चन बदल गया, पूरा सॉल्व करने का तरीका बदल गया। ये तो हो गई पहली बात। दूसरी चीज, दूसरी चीज जो मैं करता था, जो मैं बहुत करता था और आप लोग मुझसे कम से कम सौ गुना ज्यादा करते हो, ठीक है। क्लास चल रही है, मैम कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा रही हैं या सर कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा रहे हैं, उन्होंने पढ़ाना शुरू किया है, अभी उन्होंने पढ़ाना भी शुरू किया है, सर मेरा डाउट है, सर मेरा डाउट है, सर इसमें अगर ठीक है निशांत एक मिनट बैठ जाओ, पहले खत्म कर लेना उसके बाद बात करेंगे। जी सर, जी सर, ठीक है, ठीक है सर, ठीक है सर। फिर सर ने उस कॉन्सेप्ट को थोड़ा और आगे करना शुरू किया, लेकिन सर अगर इसमें ऐसा हो जाएगा तो फिर कैसा होगा? निशांत कंप्लीट कर लेने दो, ठीक है, बताएंगे, सब बताएंगे, बैठो बैठो बैठो, ठीक है, हो गया।
अब इरिटेशन बढ़ रही है कि यार ये मेरे डाउट्स क्यों नहीं सॉल्व कर रहा है, ये टीचर मेरे डाउट्स क्यों नहीं सॉल्व कर रहा है, ये कितना खराब टीचर है, ये तो सिर्फ अपनी पढ़ाने आ जाते हैं यहां पर, मेरे डाउट्स तो लेता है नहीं ये, ठीक है। मैं उस इरिटेशन में बैठा हुआ हूं। अब जो टीचर बता रहे हैं वो मैं नहीं सुन रहा हूं, अब जो टीचर बता रहे हैं वो मैं नहीं सुन रहा हूं, या तो मैं अपने डाउट को किताब में ढूंढने की कोशिश कर रहा हूं, या मैं वेट कर रहा हूं कि कब ये क्लास खत्म हो और मैं घर जाऊं और मैं घर जाकर बुक खोलूं और बुक में अपना डाउट ढूंढने की कोशिश करूं और तब मैं फिर आगे बढ़ूं। सबसे बड़ी मिस्टेक, सबसे बड़ी मिस्टेक द what ifs, सबसे बड़ी मिस्टेक। और आज तो और बहुत ज्यादा हो रहा है भाई साहब, नेक्स्ट लेवल हो रहा है व्हाट इफ्स, ठीक है। अंडरस्टैंड वन थिंग, जितने भी आपके दिमाग के व्हाट इफ्स है ना, उनमें से कुछ तो ca के लिए रेलेवेंट होंगे, कुछ आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट होंगे और कुछ आपके एग्जाम के लिए कंप्लीटली इररेलेवेंट होंगे। जो जो व्हाट इफ्स आपके दिमाग में आ रहे हैं, अगर वो एग्जाम के लिए रेलेवेंट है तो टीचर ऑटोमेटिकली अपने आप बताएंगे। जो आपके टीचर हैं वो अपने आप बताएंगे, क्योंकि आपको जो भी पढ़ा रहे हैं, आपके जो भी टीचर हैं, उनको तो मालूम है ना यार, उन्हें मालूम है ना कि आपके एग्जाम के लिए क्या आएगा, वो तो उसका तो काम ही यही है ना। Like if I am teaching business mathematics, logical reasoning and statistics, तो मेरा तो काम है ना, I have analyzed all the past examination questions, I have analyzed the entire study material, I have analyzed the entire mock test papers, I have analyzed every damn thing you can think of, right? और उसमें फिर मैं आपको वही वही तो बताऊंगा ना जो आपके CA Foundation के लिए रेलेवेंट है, राइट? उसमें CA Final में भी या ca intermediate में भी आपका टीचर तो आपको वही बताएगा ना जो ca intermediate या आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट है। See once again I am saying, आप किसी भी एक टॉपिक का गूगल कर लो, किसी भी एक टॉपिक का नाम आप गूगल करो, आपको 50 वीडियोस मिल जाएंगे उस टॉपिक से रिलेटेड, और हमसे बढ़िया पढ़ाने वाले, हमसे बढ़िया समझाने वाले बहुत मिल जाएंगे। लेकिन फिर भी आप हमारे पास क्यों आ रहे हो? Even then why are you going to a teacher to study? बताऊं एक चीज जो हम भूल जाते हैं, ये बंदा जो सामने हमें पढ़ा रहा है ये एग्जाम क्लियर करने में हमारी मदद करेगा। हम सब लोग कोई भी कोचिंग या किसी भी टीचर के पास सिर्फ इसलिए जाते हैं क्योंकि उस टीचर को पता होता है कि एग्जाम में क्या आने वाला है या एग्जाम में किस टाइप की चीजें आने वाली हैं, और हम, वो हमें ऐसा बता देगा कि हम एटलीस्ट एग्जाम को क्लियर कर पाए। लेकिन पता नहीं क्या होता है, क्लास में बैठते ही हम ये भूल जाते हैं। क्लास में बैठते ही पूरी की पूरी जो you know दो पूरा का पूरा जो फोकस होता है वो ये होता है, नहीं पहले तो मुझे बहुत अच्छे से मेरी सेटिस्फैक्शन के हिसाब से मुझे कॉन्सेप्ट बताया जाए, चाहे वो एग्जाम के लिए रेलेवेंट हो चाहे ना हो, ठीक है, ये पंगा हो जाता है। तो these what ifs are the most dangerous things, these what ifs are the most dangerous thing. मैं बता रहा हूं, ये what ifs मेरे साथ बहुत हुआ था, ठीक है, व्हाट इफ्स मेरे साथ बहुत हुआ था और ये आजकल आप लोग बहुत ज्यादा कर रहे हो, तो प्लीज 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 ओ please stop these what ifs. तीसरी चीज इंपेशंस, वही वाली चीज, ये व्हाट इफ्स के साथ लिंक्ड है। ठीक है, इतनी ज्यादा इंपेशंस है ना कि सब कुछ मुझे अभी पता चल जाए, सब कुछ मुझे अभी तुरंत समझ में आ जाए, और अगर मैं मतलब पेशेंटली नहीं सुनूँगा, द ओनली थिंग मैं पेशेंटली नहीं सुनूँगा। मैंने अभी आपको क्या बताया, अगर टीचर ने मेरे डाउट का जवाब तुरंत नहीं दिया तो I will start searching for book, I will start searching the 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 answer to my question in the book कि अच्छा इसमें ऐसे दिया है, ऐसे दिया है। तो ऐसे में हो क्या रहा है ना, जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो तो मिस हो रहा है, और फिर अगले दिन आकर मैं उस चीज से रिलेटेड डाउट पूछूँगा जो आज ऑलरेडी टीचर पढ़ा चुके हैं, तो मैं ऑटोमेटिकली क्लास में सबसे पीछे जाता जा रहा हूं। ठीक है, कभी भी आप देखोगे, कभी भी आप देखोगे आपकी इतनी सारी क्विजेस चलती रहती हैं अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर, आप कितने भी टेस्ट दे दो, जो भी टॉपर होता है ना, जो भी यार टॉप टेन के स्टूडेंट्स होते हैं, वो कभी व्हाट इफ्स नहीं पूछते, वो कभी क्लास में ज्यादा बात बात नहीं करते, वो कभी ये कुछ कहते नहीं है कि नहीं इसको ऐसा करा दो, ऐसा भी करा दो, ये वाले क्वेश्चन भी करा दो, ये वाले क्वेश्चन भी करा दो, ऐसा भी करा दो। I remember, I know it very clearly. ठीक है, मैं तो इतनी क्विजेस लेता हूं यार, मैं तो इतनी क्विजेस लेता हूं, जितने भी टॉपर्स होते हैं आई एम सीइंग देम। ठीक है, all these toppers, I I know those toppers जो क्लास में कभी नहीं बोलते कि अगर ऐसा हुआ तो सर क्या होगा, सर अगर ऐसा हो गया तो क्या हो गया, आ, सर ये तो हुआ, ये जल्दी से बता दो, सर ये वाला बता दो, ये वाला कॉन्सेप्ट कराओगे आप, क्या आप ऐसा भी कराओगे, क्या आप ये वाला कराओगे या नहीं कराओगे। The toppers never do that. The toppers never do that. The toppers simply listen to what the teacher is saying and simply follows what the teacher is asking you to follow. जो टीचर ने बुक दी है, जो टीचर ने क्वेश्चंस दिए हैं, जो टीचर का मटेरियल है, उसी को पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, उसी को सॉल्व करते रहते हैं। That's it. ठीक है, that's it. Alright, now एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूं, बहुत मजा आने वाला है इसमें। ठीक है, मैं अगेन CA Final में था और CA Final में एक पेपर है कॉर्पोरेट एंड अलाइड लॉज। अब उसका नाम हो सकता है शायद थोड़ा सा चेंज हो गया, I am not sure what the new name is. CA final group one paper four, ठीक है, CA final group one paper four. अच्छा, जितने भी CA Foundation के स्टूडेंट्स हैं आपको बता देता हूं, ca intermediate में और CA Final में आपके पास आठ आठ सब्जेक्ट्स होते हैं, eight subjects in CA final, eight subjects in CA intermediate, and you can attempt those papers you know in either all eight at once. ठीक है, या तो आप आठों पेपर को एक साथ कर सकते हो या तो आप चार चार के ग्रुप्स में कर सकते हो। ठीक है, तो first four papers are categorized as group one and the next four papers are categorized as group two, right. तो CA Final के फर्स्ट ग्रुप में, CA Final के ग्रुप वन का जो पेपर नंबर फोर था that was corporate and allied laws. ठीक है, उसमें एक एक्ट होता था securities and exchange board of India, SEBI act उसमें होता था। और मैं क्लास कर रहा था, एक बहुत ही रिनाउंड फैकल्टी थे तब, ठीक है, आ, उनकी मैं क्लास कर रहा था।
एंड ही सेड, बहुत रिनाउंड फैकल्टी लॉ की है, अ, सालों से उनकी बुक्स बहुत फेमस हैं, अ, सभी स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, हम लोगों ने भी उनकी बुक्स पढ़ी हैं। अ, उन्होंने बोला क्लास में अपनी कि मैं सेबी एक्ट नहीं पढ़ाता हूं, मैं सेबी एक्ट नहीं पढ़ाता हूं, ठीक है। अ, अगर आप लोग भी, मतलब आप लोग छोड़ दो, अगर करना चाहते हो तो मैंने अपनी बुक में तो दिया ही हुआ है, मेरी बुक से आप लोग पढ़ सकते हो। वैसे सेबी एक्ट करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, सेबी एक्ट पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, उसमें एफर्ट बहुत ज्यादा लग जाती है और उसका कोई मतलब नहीं है, इससे, इट्स, इसलिए इट्स बेटर कि आप बाकी टॉपिक्स पर फोकस करो, सेबी एक्ट पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। भाई साहब मेरा दिमाग हो गया खराब, <laughs> मेरा दिमाग खराब, ठीक है। मैंने कहा ऐसे कैसे, मैं तो हंड्रेड परसेंट syllabus कंप्लीट करके जाऊंगा, मैं एक पूरा चैप्टर छोड़ कैसे दूं, ठीक है। मैं आया घर और घर पे मैंने आकर उन, अ, टीचर की किताब निकाली और सबसे पहला काम जो मैंने किया वो पता है क्या था? सबसे पहला काम मैंने किया कि मैंने सेबी एक्ट खोल के देखा और सेबी एक्ट का पहला सेक्शन मैंने खोल के देखा। मैंने कहा यार ये तो इतना आसान है, इतना आसान सा सेक्शन, इतना आसान सा चैप्टर, और ये क्या टीचर है, अरे अजीब पागल टीचर है, अपनी किताब लिख दी और क्लास में पढ़ा नहीं रहा, जबरदस्ती पागल टीचर है। मैंने अपने दिमाग में बना लिया जजमेंट। मैंने सेबी एक्ट धीरे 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 पढ़ना शुरू किया और उसकी टफनेस नेक्स्ट लेवल बढ़ती गई, नेक्स्ट लेवल। मैं, मुझे धीरे धीरे रियलाइज होने लगा कि हाँ यार, सर वाज राइट, मुझे सेबी एक्ट नहीं पढ़ना चाहिए था। तो लेकिन अब क्योंकि मैं ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट कर चुका हूं, तो you only tell me would it be easy for me कि अब मैं बचा हुआ फिफ्टी परसेंट छोड़ दूं? अब नहीं होगा। अब बार बार अंदर से आता रहेगा कि यार तूने इतनी मेहनत करके आधा तो कंप्लीट कर लिया, बचा हुआ आधा भी कंप्लीट कर ले, यार तूने इतनी मेहनत करके यहां तो कम, यहां तक तो आ ही गया है, आगे भी कर ले, ठीक है। लेकिन मैंने कहा एक काम करता हूं, उससे पहले एक काम करता हूं, मैं ना पास एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस देखता हूं, पुराने क्वेश्चन पेपर्स को देखता हूं और देखता हूं क्या सेबी एक्ट से क्वेश्चन आता भी है या नहीं आता है। भाई साहब जो काम मुझे सबसे पहले करना चाहिए था वो काम मैं अब कर रहा हूं पचास परसेंट चैप्टर करने के बाद, ठीक है। जो काम मुझे सबसे पहले कर लेना चाहिए था, अगर मैं ऐसे टीचर के अगेंस्ट जाने की कोशिश कर भी रहा हूं तो ठीक है, अदरवाइज तो आप लोगों को ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। But if my teacher is saying कि भाई इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है and still I am after it नहीं कि मैं पढ़ूंगा, तो पहला काम मेरा क्या होना चाहिए था कि भाई देख तो लो पिछले एग्जाम्स में इससे कितने क्वेश्चंस आते हैं। टू माय सरप्राइज आठ नंबर के क्वेश्चंस हर अटेम्प्ट में पूछे जाते हैं। ठीक, मतलब अब अभी का मुझे नहीं मालूम, अभी का मुझे नहीं मालूम, CA Final में अगर कोई है और पेपर फोर की तैयारी कर रहा है तो अभी मुझे नहीं मालूम, ठीक है। तब आठ नंबर का क्वेश्चन हर अटेम्प्ट में आता था। तो मुझे समझ में नहीं आया यार, आठ नंबर, क्या आठ नंबर कम होते हैं? आठ नंबर कहीं से कम नहीं होते, ठीक है। Eight marks are not at all less. तब भी उन टीचर ने क्यों बोल दिया कि यार इस एट मार्क के चैप्टर को आप लोग छोड़ सकते हो? तब भी टीचर ने बोल दिया एट मार्क्स के चैप्टर को आप छोड़ सकते हो। Why? The reason is very simple.
That teacher was focusing more on the 92 marks. 100 marks का पेपर है, 100 मार्क्स का पेपर है, 8 नंबर का चैप्टर अगर आप छोड़ भी देते हो तब भी 92 नंबर तो आप करते हो ना, 90, 92 मार्क्स का तो आप पेपर करके जा सकते हो ना। That teacher was focusing on the 92 marks. And the same thing मैं भी बहुत फेस कर रहा हूं, क्योंकि uh, हमारा जो सब्जेक्ट है पेपर 3, ca foundation का पेपर 3 है, उसमें there is a chapter 8 calculus, basics of differential and integral calculus. मैं पहले दिन से बोल देता हूं कि भाई साहब ये वाला चैप्टर करने की कोई जरूरत नहीं है, ये वाला चैप्टर मैं भी नहीं पढ़ाऊंगा, अगर आपको पढ़ना है तो स्टडी मटेरियल से पढ़ लो, कहीं से भी पढ़ लो, आई I don't care, इस चैप्टर को पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इस चैप्टर में एफर्ट बहुत लगता है बट मार्क्स बहुत कम आते हैं। And a lot of students या तो वो मुझसे लड़ने लगते हैं क्योंकि अब तो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, अब आप लगातार बात करते हो, या तो वो लोग मुझसे लड़ने लगते हैं कि ऐसे कैसे कह सकते हो सर, बेसिक्स वो कैलकुलस तो बहुत आसान होता है, कैलकुलस तो बहुत आसान होता है, कैलकुलस तो बहुत आसान होता है। ट्रू, कैलकुलस उनके लिए आसान है जिन्होंने इलेवेंथ ट्वेल्थ में साइंस लिए, जिन्होंने इलेवेंथ ट्वेल्थ में मैथ्स लिए। ca में majority students are non maths background. ऐसे में करते क्या हो, आपको आपको पता है आप लोग कर क्या रहे हो? मैंने बोला कैलकुलस करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। कई सारे स्टूडेंट्स हैं, उनमें से कुछ दो चार स्टूडेंट्स ने लिखना शुरू कर दिया नहीं कैलकुलस आसान है, कैलकुलस आसान है, कैलकुलस आसान है। तो जितने भी बाकी स्टूडेंट्स हैं who had made up their mind कि अच्छा ठीक है अब हम कैलकुलस छोड़ सकते हैं, क्योंकि आपने बोल दिया कि वो आसान है और आपके चैट्स सबको दिख रहे हैं, तो अब आपने सिर्फ अपने आप को ही नहीं बल्कि उन सभी स्टूडेंट्स को कंफ्यूज कर दिया है, क्योंकि अब वो सारे स्टूडेंट्स मुझे टेक्स्ट कर रहे हैं कि नहीं सर मैं तो पूरा 100% पढ़ना चाहता हूं, आप मुझे कोई और टीचर रिकमेंड कर दो जो कि कैलकुलस पढ़ाता हो। I get tons of messages like this every single day कि सर मुझे तो कैलकुलस पढ़ना है, can you please recommend me a teacher who teaches calculus good on YouTube. Why why एक चैप्टर के लिए इतना क्यों मरे जा रहे हो? मैं कह रहा हूं अगर 10 नंबर का भी आ गया उस चैप्टर में से, तब भी बाकी के 90 का क्या? फोकस ऑन द बाकी के 90, राइट? तो ये वाली चीज मैंने बहुत की थी। इसी से रिलेटेड एक और चीज बताता हूं, मैंने लॉ का टीचर बदल लिया, ठीक है। जब ये सारी चीजें हो गई, एक अटेम्प्ट में मैं फेल हो गया, नवंबर 14 से पहले मैंने इन टीचर की क्लास ली थी, नवंबर 14 फेल्ड, बुरी तरह से फेल्ड। मई 15 से पहले मैंने टीचर बदल लिया, मई 15 वाले अटेम्प्ट से पहले मैंने लॉ का टीचर बदल लिया। Again a very very good educator, a brilliant teacher, brilliant teacher. उस समय कंपनीज एक्ट में, उस समय कंपनीज एक्ट में I don't remember the exact name of the section, exact number of the section, but I think it was section 188 of the Companies Act 2013। आप लोग यहां पर कई सारे लोग CA Final के होंगे तो आप लोगों को बेहतर पता होगा। It was something related to directors remuneration और रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन, कुछ तो था, ठीक है। सेक्शन 188 था या 189 था, I am not sure, इस समय मुझे बिल्कुल भी याद नहीं आ रहा है कि वो सेक्शन नंबर क्या था। उस सेक्शन नंबर में चल रही थी प्रॉब्लम। क्या प्रॉब्लम चल रही थी? icai की बुक में कुछ और लिखा हुआ था, गवर्नमेंट ने कुछ और लिखा हुआ था और हमें कुछ पता नहीं था कि उस सेक्शन, अ, का रेलेवेंस क्या है और वो सेक्शन हमारे एग्जाम में आएगा भी या नहीं आएगा, ठीक है। ये सारी बात हमें उन सर ने बताई, ठीक है, कि देखो गवर्नमेंट कुछ और कह रही है और आपके icai के बुक में कुछ और लिखा हुआ है, फॉर द टाइम बीइंग इस सेक्शन को छोड़ दो, ठीक है, इस सेक्शन में अपना दिमाग लगाने की कोई जरूरत नहीं है। एग्जाम से पहले जब icai अपनी आरटीपीज निकालेगा, आरटीपी में अगर मान लो इस वाले सेक्शन के बारे में कोई भी क्लैरिफिकेशन या कोई भी अपडेट होगा तो I make a video about this on YouTube and मैं अपडेट कर दूंगा। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही लो और, अ, आपको अपडेट पता चल जाएगी। तुम्हारे भाई ने क्या किया, तुम्हारे निष्ठेन भैया ने क्या किया, तुम्हारे निष्ठेन भैया वापस आए, गए सीधा एमसीए की वेबसाइट पर, मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की वेबसाइट पर गए, दोस्त से कहा कंपनीज रूल्स की किताब निकालो, कंपनीज लॉ का बेयर एक्ट निकालो, कंपनी एक्ट का बेयर एक्ट निकालो, और एक पूरा दिन सेक्शन 188 या सेक्शन 189 व्हाटएवर दैट वाज, उस पे पूरा का पूरा टाइम, अ, पूरा का पूरा दिन मैंने उसमें वेस्ट किया। एग्जाम से उससे कुछ नहीं आया। एक तो पूरा दिन वेस्ट करने के बाद मुझे समझ में भी कुछ नहीं आया कि है क्या बवाल, ठीक है, क्योंकि टीचर ने तो बोल दिया था ना यार बुक में कुछ और लिखा है, गवर्नमेंट ने कुछ और लिखा हुआ है, ठीक है, बुक में सर ने तो साफ साफ क्लैरिफाई कर दिया था ना। बेसिकली वो जो एक दिन की मेरी मेहनत थी, sir had already done that मेहनत, ठीक है, और उसके बाद आके उन्होंने मुझे एक, मुझे क्या सभी स्टूडेंट्स को पूरी क्लास में उन्होंने 15-20 सेकंड के अंदर अंदर बता दिया था ना कि देखो ऐसा ऐसा है, लेकिन उस 15-20 सेकंड के पीछे जो उनको उन्होंने मेहनत की थी, मेरा मन किया कि चलो मैं भी वो मेहनत करता हूं, और मैंने वो पूरा निकाल के देखा, राइट। सो ट्रस्ट योर टीचर्स, जो कि मुझे करने में बहुत टाइम लगा, और अभी मैं देख रहा हूं कि आप लोगों में भी ऐसा बहुत हो रहा है, ठीक है, कि प्लीज ट्रस्ट योर टीचर्स। अगर वो कुछ कह रहे हैं कि भाई इसको ऐसे कर लो या इसको याद कर लो या इसको छोड़ दो, खत्म करो। आपको पता है icai में कई सारे क्वेश्चंस का आंसर गलत दिया रहता है, स्टडी मटेरियल में कई सारे क्वेश्चंस का आंसर गलत दिया रहता है। मैं ऐसे क्वेश्चंस को बोलता हूं एम्बिग्यूअस क्वेश्चंस, ठीक है। मैं एम्बिग्यूअस क्वेश्चंस क्यों बोलता हूं? क्योंकि that the answer completely goes against the concept of the, you know, against the concept, right. लेकिन अभी क्या है कि क्योंकि हमारा पेपर, uh, एमसीक्यू पैटर्न में होता है, इसलिए वी डोंट नो कि icai एग्जाम में वो क्वेश्चन देने से पहले अपना आंसर करेक्ट करेगा या नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि ऐसा सब्जेक्टिव पेपर्स में तो बहुत होता है कि icai करेक्ट नहीं करता है, ठीक है। सब्जेक्टिव पेपर्स में चाहे वो accounts हो, चाहे वो स्ट्रेटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो, चाहे वो कॉस्ट, uh, कॉस्टिंग हो, चाहे वो टैक्सेशन हो, अगर इंस्टीट्यूट ने कोई किसी क्वेश्चन को गलत तरीके से सॉल्व किया हुआ है और एग्जाम से पहले उसने उस क्वेश्चन से रिलेटेड कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दिया है और वो क्वेश्चन एग्जाम में एज इट इज आ गया, तो यू आर ऑल्सो एक्सपेक्टेड कि आप वही गलत तरीके से एग्जाम में करो जिस तरह से इंस्टीट्यूट ने किया हुआ है, तभी आपको मार्क्स मिलेंगे। अब ये बात कई लोगों की ईगो पर लगती है कि यार ये कौन सी बेवकूफी की बात है, है, एक्सेप्ट इट, मूव ऑन।
Accept it, move on. जिस अटेम्प्ट में मेरा क्लियर हुआ, ठीक है, मेरा नवंबर 2016 में फर्स्ट ग्रुप क्लियर हुआ और नवंबर 2018 में सेकंड ग्रुप क्लियर हुआ। नवंबर 2016 से पहले वाले अटेम्प्ट में मैंने पता है क्या किया था? नवंबर 16 वाला अटेम्प्ट से ही पहले जब उस अटेम्प्ट की मैं प्रिपरेशन कर रहा था, you know what I did, strategic financial management में कई सारे इस टाइप के एम्बिगुअस क्वेश्चंस थे, कई सारे इस टाइप के एम्बिगुअस क्वेश्चंस थे। मैंने उन सभी क्वेश्चंस की लिस्ट बनाई थी and I used to keep on revising those questions again and again, right? क्योंकि मुझे पता था कि अगर इनमें से कोई एक क्वेश्चन आ जाए तो मुझे उसको उसी तरह से सॉल्व करना है। And the same thing I keep on telling you people कि अगर मैथ्स में, स्टैट्स में, एलआर में कोई भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए जिसका आंसर icai के हिसाब से गलत है, तो भाई उस क्वेश्चन को अलग से लिखो कि ये एम्बिगुअस क्वेश्चन है और उसका आंसर गलत मार्क करके आओ। इतना ज्यादा क्या पड़ी है कि नहीं नहीं हम तो सही मार्क करके आएंगे, ठीक है, इतनी ज्यादा क्या पड़ी है, सही मार्क करने के चक्कर में फिर आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, मार्क्स नहीं मिलेंगे तो फिर आपका क्लियर नहीं होगा, क्लियर नहीं होगा फिर आप और परेशान होंगे। क्या है, ठीक है, मुश्किल से दो चार क्वेश्चंस होते हैं यार ambiguous. You know ambiguous questions constitute hardly 1% of your syllabus, hardly 1% होता भी नहीं है। मैं तो कहता हूं छोड़ा भाई, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं हुआ, लेकिन उस एम्बिग्यूइटी के चक्कर में जो अपना ब्लड प्रेशर बढ़ाने वाली चीज होती है ना, that I completely don't understand, right? And this is what I used to do, but eventually अब मैंने उसको इवेंचुअली मैंने ठीक किया, तब जाके नवंबर 16 में मेरा फर्स्ट ग्रुप निकल पाया। आज भी कई सारे स्टूडेंट्स हैं, कई सारे स्टूडेंट्स हैं जो मुझे टेक्स्ट करते हैं जब मैं बता देता हूं कि हाँ ये वाला क्वेश्चन एम्बिगुअस है, बट आप में से कई सारे लोग टेक्स्ट करते हैं कि sir ambiguous, I got a very interesting text from a student, ठीक है, मैंने यूट्यूब पे क्लास लेते समय बताया कि ये वाला क्वेश्चन एम्बिगुअस है, ठीक है, इसमें ऐसा होना चाहिए लेकिन ऐसा है, तो अभी लेट्स वेट कि इंस्टीट्यूट जब उसको क्लैरिफाई करेगा तब हम लोग उसके बारे में आगे बात करेंगे। भाई साहब उस बंदे ने मुझे इतना लंबा टेक्स्ट भेजा व्हाट्सएप पे और मुझसे कहता है कि आ, सर ऐसा ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा। बेसिकली जो चीज मैंने बताई थी वो पूरी की पूरी चीज उसने लिख दी, ठीक है, और उसके बाद नीचे लिखता है no doubt this is an ambiguous question sir, but still मुझे समझ में नहीं आया, प्लीज एक्सप्लेन। अबे एम्बिगुअस क्वेश्चन में क्या समझाऊं तेरे को मैं, एम्बिगुअस है, इट्स एन एम्बिगुअस क्वेश्चन, उसका आंसर क्लियरली गलत है, याद कर ले उसको। <laughs> ऐसी फील आती है कई बार, right? So trust your teachers on uh, certain questions if they are saying कि ये ambiguous है, on uh, certain things uh, if they are saying कि ये exam के लिए relevant नहीं है, on these kind of things, so please do that, ठीक है। इस तरह से आपको करना होगा तो आप अपने कई सारे attempts को बचा सकते हो, ठीक है। आप नेक्स्ट Nishant Kumar ना बन जाओ, मैं बस यही चाहता हूं यार आप लोग नेक्स्ट Nishant Kumar ना बन जाओ। ये तो हो गई सर सारी की सारी क्लासेस की बात। अब बात करते हैं सेल्फ स्टडी की, ठीक है। ये सारी की सारी जितनी भी चीजें मैंने बताई, ये सारी की सारी चीजें रिलेटेड हुई क्लासेस से, ठीक है। Teacher, topic, multiple classes and all that, ये सारी की सारी चीजें एक एस्पेक्ट में आई। एक चार्टर्ड अकाउंटेंसी स्टूडेंट की लाइफ में तीन एस्पेक्ट्स होते हैं, ठीक है। वो क्लास करता है, वो घर जाके सेल्फ स्टडी करता है, ठीक है, और उसके बाद वो रिवीजन करता है, राइट। हमने क्लासेस के बारे में सारी बातें कर ली हैं, अब हम बात करते हैं सेल्फ स्टडी के बारे में। सेल्फ स्टडी करने में जो सबसे बड़ी गलती मैंने की है वो पता है क्या की है?
जिसकी वजह से मुझे इतने सारे अटेम्प्ट्स लगे। कि अच्छा ये तो पता होगा क्लास में तो ध्यान दिया नहीं मैंने, ये अभी पूरे पिछले 40 मिनट से ये बता रहा हूँ, क्लास में तो बहुत ज्यादा ध्यान दिया नहीं, क्योंकि क्लास में तो मेरे डाउट्स और मेरी ईगो और मेरा ये और मेरा वो और सब कुछ यही सब आता था। अब घर आके जाहिर सी बात है ना तो मैंने कायदे से नोट्स बनाए हुए होंगे, ना तो टीचर की बात कायदे से सुनी होगी, तो टीचर की किताब में जो भी दिया है वो कायदे से समझ में आएगा नहीं। चलो आओ कुछ देखते हैं। किसी एक Telegram Channel पे नोट्स मिल गए, आ इसके नोट्स से पढ़ के देखते हैं, ठीक है। कहीं किसी ने बता दिया कि यार तू ना इस ऑथर की बुक खरीद ले, एकदम बेसिक से दिया हुआ है और उसको पढ़, सब समझ में आ जाएगा। वाह, वो बुक ऑर्डर कर दी। किसी ने कहा अरे यार मैं हूं ना, मैं समझाऊंगा तुझे, तू मेरे पास आ, मैं बताता हूं तुझे। आ दोस्त के पास चले गए। दोस्त के पास जाके कितनी पढ़ाई होती है तो तुम सबको मालूम है। सबसे पहले खुलता है चिप्स का पैकेट, ठीक है, बगल में खुलती है कोल्ड ड्रिंक, उसके बाद चलती है कोई सीरीज, और उसके बाद बस ऐसे ही चलता रहता है, ठीक है। फिर चिप्स, फिर कोल्ड ड्रिंक, फिर सीरीज, फिर चिप्स, कोल्ड ड्रिंक, सीरीज, यही चलता रहता है, ठीक है। दोस्तों के साथ ऐसे ही होता है, बहुत ज्यादा पढ़ाई वढ़ाई होती नहीं है, ठीक है। कुछ लोग होंगे एक्सेप्शंस जो पढ़ लेते हैं, बट दैट्स ग्रेट एनीवे, ठीक है। तो फिर हम लोगों ने ये करना शुरू किया कि जब सेल्फ स्टडी मैंने की, जब मैंने सेल्फ स्टडी की तो मैं कोई भी एक एरी गैरी नत्थु खैरी बेसिक सी किताब से उठ के पढ़ना शुरू कर देता था, ठीक है। CA Foundation में जब मैं आया, अच्छा एक बात तो क्लियर है, मैं साइंस स्टूडेंट हूँ, राइट। मैंने इलेवेंथ ट्वेल्थ में साइंस ली थी, तो मेरे पास कॉमर्स का तो कोई बैकग्राउंड था नहीं, मुझे accounts आती नहीं थी, right. My dad has been an accounts teacher, my dad is still a teacher, he is not a chartered accountant, but वो, वो, वो बहुत बढ़िया accounts पढ़ाते हैं एंड एवरीथिंग, uh, सब कुछ है। तो जब मैंने CA Foundation में आकर accounts पढ़ना शुरू किया तो अच्छी खासी मेरी कोचिंग लगवा दी गई और कोचिंग में अच्छा पढ़ाया जा रहा था, मैं घर आ रहा था और dad was always you know कि हाँ कभी भी कोई भी डाउट हो अकाउंट अकाउंट से रिलेटेड तो you can ask me, and I used to ask him, ठीक है। कभी भी कोई भी डाउट होता था मैं उनसे पूछ लेता था और वो उसका पूरा टू माई सेटिस्फैक्शन वो उस डाउट को पूरा सॉल्व कर देते थे। मतलब इससे बढ़िया चीज और क्या ही हो सकती है किसी भी एक स्टूडेंट की लाइफ में, ठीक है, कि there is a guy who is saying कि कभी भी हमसे पूछो, ठीक है, and he is ready to tell you to your satisfaction everything, ठीक। उसके बावजूद व्हाट आई डिड वाज, दिमाग में तो ये था ना कि यार नहीं बेसिक्स तो पता नहीं है, तो मैंने इलेवेंथ ट्वेल्थ की accounts की बुक्स मंगा ली। इलेवेंथ और ट्वेल्थ की मैंने accounts की बुक्स मंगा ली। पूछा अपने कॉमर्स के दोस्तों से पूछा कि यार तूने इलेवेंथ ट्वेल्थ में कौन सी बुक पढ़ी थी, सबसे बढ़िया रेफरेंस बुक किस ऑथर की है, जिस भी ऑथर की है मैंने मंगवा ली, ठीक है। And one day my dad caught me, you know, and dad was saying बहुत टाइम से कि यार past examination questions, dad had given me this book called scanner जिसमें पास एग्जामिनेशन क्वेश्चंस होते हैं। तो उन्होंने कहा स्कैनर से क्वेश्चंस करना शुरू करो। स्कैनर से क्वेश्चंस लगते नहीं थे, स्कैनर के क्वेश्चंस हो ही नहीं पाते थे, ठीक है। और अगर स्कैनर के क्वेश्चंस नहीं हो पाते थे तो what I used to do, कभी डाउट है, कभी कुछ है, कभी कुछ है, ढंग से कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया, ढंग से कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया। इलेवेंथ ट्वेल्थ की accounts की बुक्स मंगा ली। पापा ने कई बार देखा, कई बार इग्नोर किया, कई बार प्यार से समझाया कि भाई जाने दो, इलेवेंथ ट्वेल्थ की किताबें पढ़ने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है, स्कैनर से क्वेश्चंस कर लो, पास एग्जामिनेशन क्वेश्चंस कर लो, पता चल जाएगा ना। नहीं माने, नहीं माने, ठीक है। एक बार बुला के पूछते हैं तुम ये कर क्यों रहे हो? अच्छा, क्योंकि इलेवेंथ ट्वेल्थ की बुक्स में तो बेसिक से क्वेश्चंस है, एकदम बेसिक से क्वेश्चंस है, उनको करके मैं खुश हो रहा हूं कि हाँ ठीक है, अब मुझे धीरे धीरे जो है accounts का कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं, अब मुझे धीरे धीरे accounts के कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं, राइट। तो इलेवेंथ ट्वेल्थ की accounts की बुक से क्वेश्चंस करके मैं बड़ा खुश हो रहा हूं कि हाँ यार ये वाले क्वेश्चंस तो हो जा रहे हैं। स्कैनर से क्वेश्चंस नहीं हो रहे क्योंकि वो एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस है, वो, वो हो ही नहीं पा रहे, टफ है वो, ठीक है। एक बार डैड ने बुला के अच्छे से गरियाया, कहते हैं क्या तमाशा मचा के रखा हुआ है। He actually took my books and locked them away in his safe, कि ये बुक्स नहीं मिलेंगी, ये बुक्स नहीं मिलेंगी, इन्हीं बुक्स को करते रहोगे CA Foundation क्लियर होने नहीं वाला, CA Foundation क्लियर हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ca exam जिस लेवल के क्वेश्चंस पूछ रहा है वो तो तुम सॉल्व ही नहीं कर रहे हो ना। ca exam जिस लेवल के क्वेश्चंस पूछ रहा है वो तो तुम सॉल्व ही नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो icai के क्वेश्चन सॉल्व करो। और यही वाली चीज सीपीटी में तो बचा लिया उसने, which was CA foundation जो अभी आप लोगों का है, तब सीपीटी होता था, इस वाली चीज नहीं, क्योंकि पापा का कंट्रोल था, पापा ने बुक्स उठा के रख ली। लेकिन जब मैं CA Final में आया तब थोड़ी इतना कंट्रोल होता है, तब थोड़ी इतना कंट्रोल आता है, ठीक है। तब पापा वाज आल्सो लाइक हाँ ठीक है, नहीं कोई बात नहीं, जैसे जैसे करना चाहो भाई कर लो, जैसे करना चाहो कर लो। पता तो मुझे तब भी था कि भाई इंस्टीट्यूट ने आरटीपीज निकाली हैं, उनके क्वेश्चन सॉल्व करना, भाई इंस्टीट्यूट ने मॉक टेस्ट पेपर्स निकाले, उनके क्वेश्चन सॉल्व करना, भाई icai की वेबसाइट पे सजेस्टेड आंसर्स पड़े पिछले सालों के क्वेश्चंस है, उनको सॉल्व करना। लेकिन नहीं, लेकिन एब्सोल्युटली नहीं। हम कोई भी रैंडम किताबें खरीद लेंगे, किताबों का ढेर बना लेंगे, पता नहीं कितनी बुक्स मैंने खरीदी हैं, पता नहीं कितने टीचर्स के मैंने पेनड्राइव लेक्चर्स खरीदे हैं कि इसका समझ में नहीं आ रहा है, इसका इसका समझ में नहीं आ रहा है, ऐसे वैसे इतना ज्यादा नाटक किया है। लेकिन सेल्फ स्टडी जो कायदे से होनी चाहिए कि भाई जो क्लास में टीचर ने कराया आप आके उसको पढ़िए, और उससे रिलेटेड जो टीचर ने क्लास में क्वेश्चंस कराया आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। अगर वो क्वेश्चंस नहीं समझ में आ रहे तो कोई बात नहीं, आप उसको चार पांच बार लिख के सॉल्व करिए, वो अपने आप आपको समझ में आएंगे। और जो क्वेश्चंस टीचर ने होमवर्क में दिए हैं आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व करिए। बस यही चीज जो है ये मैंने नहीं की, and I am pretty sure आप में से भी कई सारे स्टूडेंट्स होंगे जो ये चीज नहीं कर रहे होंगे। सेल्फ स्टडी घर वापस आकर करते ही नहीं है। और पता है एक और चीज आ जाती है ca में, सभी लोगों के अंदर आ जाती है, मेरे अंदर भी आ गई थी, पहले सारी क्लासेस तो खत्म कर लूं उसके बाद ही तो पढ़ूंगा, ठीक है, पहले सारी क्लासेस खत्म कर लूं उसके बाद पढ़ूंगा, या पहले सारी क्लासेस खत्म कर लूं उसके बाद रिवाइज करना शुरू करूंगा। भाई तेरे को याद कैसे रहेगा? तेरे को याद है तूने आज सुबह नाश्ते में क्या खाया था? Hell I seriously I am telling you, मुझे याद नहीं, मैं, मैंने इस सेशन से आधे घंटे पहले डिनर किया था, मुझे नहीं मालूम मैंने डिनर में क्या खाया था।
मैं गया, मेरे दिमाग में सिर्फ ये वाला सेशन चल रहा था, मुझे क्या क्या बताना है, क्या क्या बताना है, क्या क्या बताना है, और जो भी था रोटी सब्जी जो जो कुछ भी था मैंने उसको खाना शुरू किया। मैं दस मिनट में खा के मैं यहां पर आ गया, मुझे याद ही नहीं है मैंने अभी डिनर में क्या किया था, भूल जाओ मैंने लंच में क्या किया था, ब्रेकफास्ट में क्या किया था, ठीक है। And what we as students expect from ourselves, हमें एज अ स्टूडेंट लगता है कि हमने अगर आज किसी टॉपिक की क्लास की तो अगले क्लास में हम बिना रिवाइज किए, बिना उसको पढ़े हम बैठ सकते हैं और हमें सब कुछ समझ में आ जाएगा। This is wrong, this never happens, this does not happen. Human brain की एक कैपेसिटी होती है, human brain tends to forget 70% of the stuff if you do not revisit it. ठीक है, 24 घंटे के अंदर अंदर ह्यूमन ब्रेन 70% भूल जाएगा अगर आप उसको रिविजिट नहीं करोगे, अगर आप उसको रिवाइज नहीं करोगे। ठीक है, तो ये पंगे बहुत किए मैंने, ये पंगे बहुत किए हैं and I am pretty sure आप में से कई सारे लोग कर रहे होंगे। समबडी uh, अभी ये वाला, क्योंकि ये वाला सेशन CA Final वाले चैनल पे भी लाइव स्ट्रीम हो रहा है, तो CA Final वाले चैनल पे भी जो शॉर्ट था उसके नीचे किसी ने लिखा था कि मेरी भी सिचुएशन ऐसी है, नवंबर 15 में मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट आया था और अभी तक मेरा सेकंड ग्रुप पेंडिंग है। ठीक है, अभी सेशन से जस्ट बिग सेशन के स्टार्टिंग से जस्ट पहले किसी ने कहा था, किसी ने CA Final वाले चैनल पे बोला था कि मेरा भी नवंबर 14 से चल रहा है और अभी तक मेरा सेकंड ग्रुप बाकी है, please suggest some strategy. Guys मैं आप लोगों को सीरियसली बता रहा हूं, एक बार अपने अंदर झांक के देखना, जो चीजें मैंने की है ना वो चीजें आप लोग कर रहे होगे। You guys must not be revising, you guys must not be studying, you guys must be having a lot of ego issues, I don't know. ठीक है, लेकिन यही वाली चीजें होती हैं जो एक स्टूडेंट को ca का एग्जाम क्रैक करने से रोकती हैं। अच्छा, एक बात और हो जाती है CA Final तक आते आते, ठीक है, क्योंकि हम लोग CA Foundation क्लियर कर चुके होते हैं, ca intermediate क्लियर कर चुके होते हैं, और इंटरमीडिएट के बाद हम तीन साल की ट्रेनिंग भी कर चुके होते हैं जिसमें हमने नेक्स्ट लेवल का प्रैक्टिकल काम किया हुआ होता है, राइट। तो CA Final में आके जब हम लोग टैक्सेशन पढ़ते हैं या ऑडिटिंग पढ़ते हैं या इनडायरेक्ट टैक्सेशन पढ़ते हैं या अकाउंटिंग पढ़ते हैं, तब हमें लगता है कि हम इंस्टीट्यूट से ज्यादा जानते हैं, ठीक है, क्योंकि हम क्या कोशिश करते हैं, हम उसको प्रैक्टिकल नॉलेज से लिंक करने की कोशिश करते हैं, which is good but only to a certain extent. ठीक है, only to a certain extent. कई बार ऐसा होगा, कई बार ऐसा होगा कि आप अपने ऑफिस में कोई एक चीज किसी एक पर्टिकुलर चीज तरीके से करोगे, ठीक है, लेकिन बुक में वो चीज किसी और तरीके से दी हुई होगी, प्रैक्टिकल क्वेश्चन जब उसका एग्जाम में आएगा तो उसमें किसी और तरीके से चीज सॉल्व की हुई होगी। आपको क्या करना है, आपका मेन फोकस इस समय क्या है, आपका मेन फोकस एग्जाम है या icai से लड़ना है, क्या है आपका मेन फोकस? और ऊपर से इतनी नेगेटिविटी जो हर तरफ फैली हुई रहती है, भाई साहब दिस नेगेटिविटी, इंस्टीट्यूट का पास परसेंटेज रिजल्ट लो जाता है, लो तो जाएगा ही, लो तो जाएगा ही। जब नौ अटेम्प्ट्स तक मेरे जैसे स्टूडेंट्स जाके एग्जाम देते जाएंगे तो मेरे जैसे स्टूडेंट्स ही तो रिजल्ट को लो बनाते हैं, आपके जैसे स्टूडेंट्स ही तो रिजल्ट को लो कर रहे हैं।
Listen to me, this is very deep, this is very deep, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स तो ऐसा कर रहे हैं। हैंडफुल, आप किसी भी क्लासरूम में देख लो, आप किसी भी क्लासरूम में देख लो, कितने स्टूडेंट्स आते हैं जिनके सारे के सारे क्वेश्चन सही हुए होंगे। कोई भी एक क्विज का सेशन अटेम्प्ट करके देख लो, कोई भी एक क्विज का सेशन, कितने स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनके सारे क्वेश्चन सही होंगे या जिनके 90% से ऊपर क्वेश्चन सही होंगे। यार तुम 90% सही करके आओगे तभी तो इंस्टीट्यूट का रिजल्ट भी 90% जाएगा। लेकिन ये चीज मानने के लिए कोई तैयार ही नहीं होता है, ये चीज मानने के लिए कोई तैयार नहीं होता। बचपन में जब बोला जाता था कि नहीं आपको बुक की लैंग्वेज ही एग्जाम में लिखनी है, तब तो आप चुपचाप कह लेते थे हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, अगर बुक की लैंग्वेज लिखने से ही मार्क्स मिलेंगे तो चलो इसको याद कर लेते हैं। लेकिन अब अगर बोला जा रहा है कि भाई लॉ में, ऑडिट में आपको वही कीवर्ड्स लिखने हैं तभी आपको मार्क्स मिलेंगे, तो आपकी हालत खराब हो जा रही है। ये तो गलत बात है, प्रोफेशनल एग्जाम में आके हमें तो रटवाया जा रहा है प्रोफेशनल एग्जाम, अरे प्रोफेशनल है, बताइए बताइए प्रोफेशनल एग्जाम में आके बताइए ऐसी बात करवा रहा है, है? हम तो ज्यादा जानते हैं, हम तो ब-, किताब में इतनी सारी गलतियां आ रहे हैं। अबे कुछ नहीं हो, समझे? जब तक सीए बन नहीं जाते ना, मान के चलो कुछ नहीं हो, राइट। मेरे साथ भी ऐसा बहुत हुआ था, पता नहीं किस बात की ईगो आ गई थी मेरे में। मैंने तो आर्टिकलशिप कंप्लीट की है और मैं तो पता नहीं कितना महान हूं, सब में आ जाती है ईगो, ठीक है। और आसपास की जो नेगेटिविटीज हैं, मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूं कि इंस्टीट्यूट की चेकिंग 100% सही होती है, मैं बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूं, ठीक है। लेकिन मैं ये भी नहीं, ये भी बहुत, ये लेकिन मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूं कि जितने भी लोग इंस्टीट्यूट को फेल होने की वजह से गालियां देते हैं ना कि इंस्टीट्यूट ने जबरदस्ती मुझे फेल किया, उसमें से हार्डली 1% लोग सच में ऐसे होंगे। 99% of the people who claim to be failed by the, by the institute are lying, are lying. I can say it on video. I am saying it on video. 99% of the students who are saying कि मैं फेल तो सिर्फ इंस्टीट्यूट की गलत चेकिंग की वजह से हुआ, आप झूठ बोल रहे हो, आपको पता ही नहीं है, आपको पता ही नहीं है, आप वो करना ही नहीं चाहते जो इंस्टीट्यूट आपसे एक्सपेक्ट कर रहा है यार। और यही चीज मेरे साथ होती थी। बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट शेयर करता हूं। नवंबर 14 में CA Final में एक जो पेपर होता है स्ट्रैटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, उसमें मेरे मार्क्स आए 40, ठीक है। That is my favourite subject, that used to be my favourite subject. मुझे बहुत मजा आता था और मुझे उसके कॉन्सेप्ट्स वगैरह सब बहुत अच्छे से याद थे, ठीक है, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट्स याद थे, अच्छे से मैं क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाता था, सब कुछ हो जाता था। मई 15 में उसी सब्जेक्ट में मेरे 36 मार्क्स आए, 36, कितने? 36। नवंबर 14 में कितना है? 40। एक अटेम्प्ट बाद जब मैंने वो पेपर दिया उसमें कितने मार्क्स आए मेरे? 36। मैंने भी icai को गरियाना शुरू किया, ये कौन सी बात होती है यार, ये एक पेपर जिसमें मैंने, जिसमें मैं सबसे ज्यादा मार्क्स एक्सपेक्ट कर रहा था, ये पेपर जिसमें मैं सबसे ज्यादा मार्क्स एक्सपेक्ट कर रहा था उसमें मेरे पिछले अटेम्प्ट से भी कम मार्क्स आए, ऐसा कैसे पॉसिबल है? इंस्टीट्यूट बेकार है, इंस्टीट्यूट ऐसा है, इंस्टीट्यूट वैसा है, ये वो, पता नहीं दुनिया भर का ड्रामा। मैंने कहा मैं कॉपी मिला के देखूंगा, मैंने कॉपी मंगवा ली, ठीक है। To my shock, to my surprise और व्हाटएवर, इंस्टीट्यूट ने जो मुझे 36 मार्क्स दे दिए थे, when I checked my answers with the suggested answers, when I viewed my answer sheet, I did not deserve even 30 marks. I did not. ठीक है, और बहुत कम लोग होंगे आप में से जो इस चीज को जेन्युइनली अग्री कर पाएंगे कि हाँ यार, अगर मैं अपनी कॉपी चेक कर रहा होता तो एक अनबायस्ड तरीके से या एक इम्पार्शियल तरीके से क्या मैं अपने आप को उतने भी मार्क्स देता जो icai ने दिए हैं। Once again, I am not saying कि 100% कॉपीज का करेक्शन एकदम सही होता है, लेकिन I am saying कि अगर 100, अगर there are 100 students who are claiming कि हम इंस्टीट्यूट की वजह से फेल हो गए, उनमें से सिर्फ एक इंसान ऐसा होगा जो कि जेन्युइनली इंस्टीट्यूट की गलती से फेल हुआ होगा। बाकी सारे 99 जो है ना, वो सिर्फ अपनी या तो ईगो में या तो किसी चीज में अपने आप को बस प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये मैंने भी बहुत टाइम तक किया, मैंने भी बहुत टाइम तक किया, ठीक है। तो ये चीज होती है सेल्फ स्टडी की, ये चीज होती है सेल्फ स्टडी की। इसके सेल्फ स्टडी में जो चीज रेलेवेंट है ना, जो चीज आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट है, उसको छोड़ के हम सब पढ़ते हैं। हम 50 तरह की रेफरेंस बुक्स मंगा लेते हैं, हम 50 तरीके के टीचर्स की बुक्स को रेफर करते हैं। किसी एक टीचर ने चार्ट्स बनाकर दे दिए तो हमें बड़ा अच्छा लगता है कि हाँ उनके चार्ट्स खरीद के दीवार पे लगा लेंगे, लेकिन वो चार्ट्स कभी पढ़ते नहीं है, ठीक है। मैंने CA Final में ऐसा बहुत किया, हर अटेम्प्ट में मैं बड़े-बड़े चार्ट्स मंगाकर अपने रूम की दीवारों पर चिपका लेता था। मम्मी पापा आते थे, अरे वाह लड़का कितना पढ़ रहा है, क्या क्या बात है, लड़का कितना पढ़ रहा है, हाँ हमारा बच्चा कितना पढ़ रहा है, ठीक है। बच्चा कुछ नहीं पढ़ रहा है क्योंकि बच्चे ने सिर्फ चार्ट्स लगा लिए हैं। बच्चा उन चार्ट्स को देख रहा है, बच्चे को समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि वो चार्ट्स बच्चे ने खुद थोड़ी बनाए, वो चार्ट्स बच्चे ने खुद थोड़ी बनाए। वो चार्ट्स बेसिकली क्या है, टीचर की समरी नोट्स हैं। वो चार्ट्स बेसिकली क्या है, टीचर की समरी नोट्स हैं। आपके चार्ट्स अगर आप बना के दीवार पे लगाओगे तब जाकर आपको समझ में आएगा। आपको, आ, आपको चार्ट्स तभी समझ में आएंगे अगर वो चार्ट्स आपने खुद बनाए होंगे। भले ही आप उन टीचर्स के चार्ट्स को कॉपी कर लो, that is not an issue at all, ठीक है। किसी भी टीचर के चार्ट्स खरीदो, राइट, जो भी आपको लगता हो कि ये बहुत अच्छे टीचर्स हैं, उन, उन चार्ट्स को आप खुद से बनाओ ना, उन्हीं को देख के खुद से बनाओ। एंड ट्रस्ट मी, जब आप उन चार्ट्स को कॉपी कर रहे होगे ना, तो there be a lot of new things which you'll realize कि यार इस चार्ट में ना ये पॉइंट और ऐड कर देता हूं, ये पॉइंट और, और ऐड कर देता हूं, इसको इस तरह से बना देता हूं। That is the, that is what's going to help you, that's what's going to help you, that's what I did in the final attempt जब भी मेरा क्लियर हुआ, ठीक है। तो सेल्फ स्टडी में ये गलतियां हम लोग बहुत करते हैं और ये मैंने भी बहुत की कि इस टीचर की समरी बुक मंगा लेता हूं, रिवीजन लेक्चर्स, अरे भाई रिवीजन लेक्चर्स का तो पता नहीं क्या ही हो गया है, ठीक है। मैंने रेगुलर स्टडी की सपोज टीचर एक्स से, रिवीजन लेक्चर में देख रहा हूं टीचर वाई के, क्यों क्यों यार टीचर वाई से अगर रेगुलर स्टडी की होती तब जाके उनके रिवीजन लेक्चर्स देखता ना यार, ठीक है। अभी अगर टीचर एक्स से तूने रेगुलर पढ़ाई की है तो तू टीचर एक्स के रिवीजन लेक्चर्स देखना, क्योंकि तेरे दिमाग में जो तरीके फिट हैं, तेरे दिमाग में जो कॉन्सेप्ट फिट हैं, तू टीचर एक्स के तरीकों से फेमिलियर है, ठीक है, you are familiar with the methods and the ways of teacher X, तो उन्हीं के रिवीजन तो आपको सूट करेगा ना। आप रिवीजन लेक्चर किसी दूसरे के टीचर का कैसे देख सकते हो, फिर कंफ्यूज होते हो, मत करो ऐसा। मैंने भी बहुत किया यार, मतलब ऑडिट के लिए तो मैंने इतनी गंध मचाई थी भाई, मैंने हर टीचर की रेगुलर लेक्चर्स भी देख रहा हूं, मैं वो भी देख रहा हूं, पढ़ कुछ रहा नहीं हूं। आईसीआई यार, थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स में क्या करना होता है यार, थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स में क्या करना होता है, आंसर्स को याद करना होता है ना, समझ के आंसर्स को याद करना होता है ना, you will have to write the keywords ना, तभी आपको मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अब यहां पर ये चीज आती है, आ जाती है, क्या वही लैंग्वेज लिखने से हमें मार्क्स मिलेंगे, क्या हम लैंग्वेज को अपने वर्ड्स में नहीं लिख सकते? Of course you can write the answer in your own words यार, बट अंडरस्टैंड कीवर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप जाकर, आप जाकर वहां पर एकदम ही मतलब you can not be a journalist ना, वहां पर जहां आप अपनी मर्जी से कुछ भी लिख दे रहे हो, ठीक है, आप अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं लिख सकते हो, ठीक है। अंडरस्टैंड, ये ca के एग्जाम्स की या किसी भी इंस्टीट्यूट के, अच्छा इससे कई लोगों को ये लगता है यार इससे अच्छा तो हम कुछ और ही कर लेते हैं, ठीक है, बेकार में ca में आए, इससे अच्छा तो कुछ और कर लेते हैं। यार आप अगर ca के अलावा कुछ और करते ना, तो वो कुछ और में कुछ और तरीके के इश्यूज आते जिनको हैंडल करने के लिए आप तब भी रेडी नहीं होते, ठीक है। अगर आप ca के इश्यूज को हैंडल करने के लिए अब रेडी नहीं हो, तो ये सोचना कि इससे बेहतर तो मैं कुछ और कर लेता, वो बहुत गलत हो जाएगा, क्योंकि उस कुछ और के कुछ अपने निटिग्रिटीज होते, कुछ और अपने चैलेंजेस होते, और वो भी आप लोगों को लगता कि यार ये ये क्या, इससे अच्छा तो मैं कुछ और ही कर लेता, ठीक है। और दूसरों की सक्सेस स्टोरीज तो हमें बहुत भाती हैं, ठीक है। इंस्टाग्राम पर मेरे स्कूल का कोई दोस्त है, अरे यूएस में भाई साहब कितना कमा रहा होगा यार, लाइफ तो इसकी है, मैं क्या कर रहा हूं, ca में फंसा हुआ हूं मैं। आपका इंस्टाग्राम वाला दोस्त देख के आपको यही बोल रहा होगा यार इसका सही है यार, ये तो वहीं अपने घर पे ही है और सारे इसके दोस्त हैं और सब दोस्तों के साथ है और देखो कितना प्रेस्टीजियस कोर्स भी कर रहा है, मैं इतनी दूर तो आ गया हूं लेकिन मेरे पास है क्या। ये बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स मैंने मैंने भी बहुत फेस किए हैं। सो uh, दूसरा, and the third thing, the third thing is about revision, ठीक है। हम रिवीजन नहीं करते, हम रिवीजन तभी करते हैं जब हमें लगता है कि सारी क्लासेस खत्म हो चुकी हैं। इसके बारे में मैंने अभी सेल्फ स्टडी के साथ साथ ही बात की। रिवीजन करने का जो एक तरीका है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका है, वो पता है क्या होता है कि आप जो भी चीज पढ़ो उसका पहला रिवीजन आपको 24 घंटे के अंदर अंदर कर लेना चाहिए। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया, नहीं तो 70% तो आप भूल जाओगे, ठीक है। तो अगर आप 24 घंटे के अंदर अंदर 70% भूल जाओगे तो how how do you expect to remember it after four months of classes, ठीक है। आपने किसी एक सब्जेक्ट की क्लास देखनी शुरू की, उस सब्जेक्ट को कंप्लीट होते होते चार महीने लगे, चार महीने बाद आपने सोचा चलो पहले लेक्चर को रिवाइज करते हैं, कैसे याद आएगा, कुछ नहीं याद आएगा। और फिर आपका डिप्रेशन, आपकी लोनलीनेस, आपकी एंजाइटी नेक्स्ट लेवल की हो जाती है और बहुत इश्यूज आते हैं, राइट। तो रिवीजन करने का जो तरीका है वो ये है कि first revision has to happen within 24 hours of your first study, the next revision has to happen within 3 days from the first revision, and every subsequent revision has to happen after every 6 days from the second revision. ठीक है, मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं इसको, बहुत ध्यान से सुनना। आज कोई चीज पढ़ी, आज डेट क्या है, टुडे इज इलेवेंथ जून, ठीक है, today is eleventh June, right. Eleventh June को मैंने कोई चीज पढ़ी, मेरा पहला रिवीजन आना चाहिए ट्वेल्थ जून को, ठीक है। फिर तीन दिन बाद थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टींथ छोड़ दो, सिक्सटींथ जून को मेरा इसी चीज का दोबारा रिवीजन होना चाहिए, ठीक है, that is the second revision. And फिर सिक्सटींथ जून प्लस सिक्स कितना आ गया, ट्वेंटी टू, ठीक है। तो ट्वेंटी थर्ड जून को फिर मेरा नेक्स्ट रिवीजन होना चाहिए, फिर छह दिन बाद नेक्स्ट रिवीजन, फिर छह दिन बाद नेक्स्ट रिवीजन, फिर छह दिन बाद नेक्स्ट रिवीजन। अब जब भी मैं ये वाली टेक्निक बताता हूं रिवीजन की ना, तो लोगों के दिमाग में आता है कि सर इतनी बार रिवाइज करेंगे तो नया कैसे पढ़ पाएंगे, धीरे धीरे इतना ज्यादा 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 रिवाइज होता रहेगा, हम नया कैसे पढ़ पाएंगे। ट्रस्ट मी गाइस, आप जितना भी पढ़ोगे उतना इतना सॉलिड हो जाएगा कि एग्जाम में से अगर उसमें से क्वेश्चन आएगा तो हो जाएगा, राइट। पहली चीज। दूसरी चीज, with every subsequent revision your time taken to revise is going to reduce like anything. करके तो देखो एक बार, एक बार करके देखो। आज आप एक कोई चीज एक घंटा लगाकर पढ़ रहे हो, आपको क्या लगता है कि कल उसको रिवाइज करने में फिर से आपको एक घंटा लगेगा? The answer is absolutely not. लेकिन हाँ, अगर आप उसको एक महीने बाद, दो महीने बाद, तीन महीने बाद कर रहे हो तो उसी एक चीज को रिवाइज नहीं होगा वो, फिर आप उसको पढ़ने बैठ जाओगे और पढ़ोगे तो तब आपको दो घंटा लगेगा। क्यों दो घंटा लगेगा? क्योंकि जब पहली बार पढ़ा था अगले दिन आपने रिवाइज तो किया नहीं। अब दो घंटा क्यों लग रहा है? क्योंकि आपके दिमाग में टेंशन है, यार ये तो पहले किया था, यार ये तो मैं भूल गया, तो पता नहीं अब तब से लेकर अब तक सारे का सारे ही भूल चुका हूंगा, कैसे करूंगा, कैसे क्या प्रॉब्लम आ जाएगी, ये सारे इश्यूज आ जाते हैं, right. So please revise regularly. I never revise regularly, that's why it took me so many attempts. जिस भी अटेम्प्ट में मेरा ग्रुप वन क्लियर हुआ उसमें मैंने प्रॉपरली रिवीजन शेड्यूल बनाकर accounts का, एसएफएम का, लॉ का, ऑडिट का मैंने ऐसा रिवीजन किया, और उसके बाद ग्रुप टू में भी जिस भी अटेम्प्ट में मेरा क्लियर हुआ उसमें मैंने इस तरह से किया, ठीक है। तरीके सारे मालूम थे, तरीके आपको भी सारे मालूम है। मैं सच बता रहा हूं, deep down every CA final student, every CA student knows what he has to do and what he hasn't, what he does not have to do. लेकिन पता नहीं क्यों करते नहीं है, बस करते नहीं है, ठीक है। मुझे भी सब कुछ पता था, मैं पता नहीं क्यों करता नहीं है, करता नहीं हूं, ठीक है। हो सकता है जितनी भी चीजें मैंने अभी आप लोगों को अभी तक बताई हैं वो सारी की सारी चीजें आप लोगों को ऑलरेडी मालूम हो, ठीक है। बट फिर भी ये सेशन आपके लिए क्यों फ्रूटफुल होगा, क्योंकि कई बार ना हमें जो चीज पता रहती है कोई उसको बस एक बार हमें रीइंफोर्स कर देना, कोई एक बार बोल दे तो वो हमारे लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल हो जाता है। These are the three aspects that I wanted to talk to you about: classes, self study, revision. अब मैं इन तीनों एस्पेक्ट्स के बारे में बात कर चुका हूं, ठीक है। अब चौथा एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, वो है एग्जाम। कई सारे स्टूडेंट्स में ये टेंडेंसी होती है, मेरी तैयारी अच्छी नहीं है, इस अटेम्प्ट में नहीं दूंगा, अगले अटेम्प्ट में दूंगा।
Do that. Thankfully I never did that. मैंने ऐसा कभी नहीं, मैंने ऐसा कभी नहीं किया कि मैं एग्जाम देने गया ही नहीं, ठीक है। लेकिन मैंने ये बहुत किया है कि ये एग्जाम बस ऐसे ही कैजुअली दे दिया, मैंने अटेम्प्ट्स को लाइटली बहुत लिया है, ठीक है। दो टाइप के लोग आपको मिलेंगे और दोनों में बात वही आ जाएगी। मेरे इस बार तो तैयारी कायदे से नहीं है, मैं अगले अटेम्प्ट में दूँगा, इस अटेम्प्ट का मैंने फॉर्म भर भी दिया हो तो मैं एग्जाम देने जाऊँगा ही नहीं। एक तो कैटेगरी ये, और दूसरी मेरे टाइप की कैटेगरी कि अरे ये, ये अटेम्प्ट तो फेल होना ही होना है, अगले अटेम्प्ट के लिए कायदे से पढ़ाई करूँगा, ठीक है। दोनों में कोई अंतर नहीं है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। अगर आप लाइटली देने जा रहे हो ना, अगर आप मेरी तरह पेपर को लाइटली देने जा रहे हो तो it's better you do not go at all, ठीक है। क्योंकि ये जो नाटक होता है ना, अरे जाओ तो जाने से ये तो पता चलेगा कि पेपर कैसा आता है। अबे पेपर तो सजेस्टेड आंसर देखने के बाद भी पता चल जाएगा ना यार, ठीक है। पेपर तो सजेस्टेड आंसर देखने के बाद भी पता चल जाएगा ना, icai की वेबसाइट पर आ जाते हैं ना, स्कैनर में आ जाते हैं ना सारे, अ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर, तो पेपर पैटर्न तो आपको तब भी पता चल जाएगा, राइट। नहीं तो एग्जाम के तुरंत बाद ही कोई ना कोई टीचर यूट्यूब पे उसका एनालिसिस निकाल देता है, पेपर पैटर्न तो आपको तब भी पता चल जाएगा, right. So if you are going to take the attempt lightly, do not make the other students panic about the pass percentage result, क्योंकि आपके और मेरे वजह से ही तो CA Final का रिजल्ट कम जा रहा है या ca का रिजल्ट कम जा रहा है, ठीक है। क्योंकि या तो हम अटेम्प्ट को लाइटली ले रहे हैं या तो हम अटेम्प्ट दे ही नहीं रहे, राइट। और जो दूसरी चीज आ जाती है वो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज हो जाती है कि सर मैं बोथ ग्रुप्स दूँ या सिंगल ग्रुप दूँ, ठीक है। ca intermediate और CA Final के दो, दोनों लेवल के स्टूडेंट्स में ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ जाती है, मैं बोथ ग्रुप दूँ या सिंगल ग्रुप दूँ, एक एक ग्रुप करके देना चाहिए या दोनों ग्रुप्स को एक साथ देना चाहिए। सर मैं तो सिंगल सिंगल ग्रुप करके पास हुआ था, ठीक है, आज जो भी हूँ आपके सामने हूँ, राइट। तो क्या बोथ ग्रुप्स नहीं देना चाहिए? मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ। क्या बोथ ग्रुप्स देने से कुछ एडिशनल बेनिफिट्स नहीं मिलते? मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं कह रहा हूँ, ठीक है। कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जो बोथ ग्रुप वाले स्टूडेंट्स को प्रेफर करती हैं, ठीक है। कुछ कंपनीज, हैंडफुल ऑफ कंपनीज, सिर्फ कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जो जॉब के टाइम पर प्रेफर करती हैं कि कैंडिडेट ने बोथ ग्रुप्स एक बार में पास किए हों या बोथ ग्रुप्स दो बार में पास किए हों, ठीक है। कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द कंपनीज ऐसी नहीं होती। तो आपको क्या करना चाहिए, ठीक है, क्या बेटर रहेगा? बेटर जो भी रहे, आप देखो आपके लिए क्या बेटर रहेगा। There are so many students who are able to handle all the 8 subjects together. Very good. But if you think, if you think, और इसका जवाब सिर्फ आप ही अपने आप को दे पाओगे, ठीक है, मैंने तो आपको सच्चाई बता दी भाई, ठीक है। आप सिंगल ग्रुप दोगे, आप सिंगल सिंगल करके, यार कई लोगों को तो ये भी लगता है ना कि अगर ca आप 9वें या 10वें अटेम्प्ट में बनते हो तो आप लाइफ में कुछ नहीं कर सकते। लेट मी टेल यू, By God's grace I am doing very well in my life, ठीक है। I am not boasting और bragging और anything, I am just wanting to you know put it out in the open कि मैं ninth attempt CA final chartered accountant हूं, राइट। ca intermediate में मुझे तीन अटेम्प्ट्स लगे थे, पहले अटेम्प्ट में कुछ नहीं हुआ था, दूसरे अटेम्प्ट में ग्रुप वन हुआ था, तीसरे अटेम्प्ट में ग्रुप टू हुआ था, और CA Final में मुझे नौ अटेम्प्ट्स लग गए थे, ठीक है। ग्रुप वन पांचवें अटेम्प्ट में हुआ था, ग्रुप टू चौथे अटेम्प्ट में हुआ था, राइट। नवंबर 14 से जाकर नवंबर 16 पांच अटेम्प्ट्स लग गए, तब ग्रुप वन क्लियर हुआ। फिर मई 17 से लेकर नवंबर 18 ये चार अटेम्प्ट्स लग गए, तब जाकर ग्रुप टू क्लियर हुआ, ठीक है। By God's grace thankfully I am doing very well, right. तो do not you know ये वाला पैनिक, इस पैनिक की वजह से, इस पैनिक की वजह से कि यार बोथ ग्रुप अगर नहीं निकाला तो फिर लाइफ बेकार हो जाएगी, ठीक है। I have heard many of my friends saying कि यार ये तो अगर एक अटेम्प्ट में नहीं होता या तीन, दो तीन अटेम्प्ट्स में नहीं होता तो तीन अटेम्प्ट के बाद वाले ca को तो कोई पूछता भी नहीं है। People actually say this. I am sure आप लोगों ने भी कई बार सुना होगा, तीन अटेम्प्ट बाद वाले ca को तो कोई पूछता भी नहीं है। इसी तरह से लोग बोलते हैं, डिमोटिवेट करने के लिए भरे पड़े रहते हैं। I am not saying कि आपको तीन अटेम्प्ट, चार अटेम्प्ट, पांच अटेम्प्ट देने चाहिए, no, I am not saying that. ये पूरा का पूरा सेशन मैंने आप लोगों को यही बताया कि मुझे क्यों नौ अटेम्प्ट्स लग गए, right. So you can stop doing that, right. लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके बारे में बात करना चाह रहा हूं कि कभी भी पीयर प्रेशर की वजह से या कभी भी you know unnecessary चीजों की वजह से अगर आपका दिल कह रहा है कि भाई आप एक ही ग्रुप दे सकते हो तो जबरदस्ती दोनों ग्रुप्स के कुएं में मत कूद जाओ, ठीक है। अब कई सारे लोगों को लग रहा होगा कि सर हमें कैसे पता चलेगा, हमें पता कैसे चलेगा, right, a very valid question, ठीक है। Somebody who has not started preparing for any of the groups, आपको कैसे पता चलेगा कि what are you meant for, are you meant for single group और are you meant for both groups, ठीक है। तो my suggestion, my suggestion to you would be कि आप दोनों ग्रुप्स की तैयारी स्टार्ट कर दो, आप बोथ ग्रुप्स की तैयारी स्टार्ट कर दो, ठीक है। इवेंचुअली दो चार महीने में, दो महीने में, तीन महीने में, चार महीने में आपको अपने आप पता चल जाएगा कि आप बोथ ग्रुप मटेरियल हो या नहीं हो, ठीक है। एग्जाम का फॉर्म जब आप भरो तब आप डिसाइड कर लो, ठीक है। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि मैंने बोथ ग्रुप्स की तैयारी करनी शुरू की, ठीक है, मेरा ग्रुप वन में उतना इंटरेस्ट नहीं बन पाया, लेकिन ग्रुप टू में अच्छा खासा इंटरेस्ट बन गया, तो आप पहले ग्रुप टू दे दो ना, ठीक है। सिंगल सिंगल ग्रुप देने का मतलब ये थोड़ी है बिल्कुल कि आपको पहले ग्रुप वन देना होगा उसके बाद ही आप ग्रुप टू दोगे। मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है, मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है सीए अतुल मिश्रा, ठीक है। हम लोगों ने साथ में नवंबर 2014 पहला अटेम्प्ट दिया था, ठीक है। मैं था, मेरे साथ कई सारे स्टूडेंट्स और कई सारे दोस्त और भी थे और अतुल भी था। हम सारे जितने भी लोग थे हम सारे बोथ ग्रुप वाले थे, ठीक है। नहीं हम तो बोथ ग्रुप देंगे, बोथ ग्रुप देंगे, बोथ ग्रुप देंगे, right. Atul was very clear कि नहीं यार मैं तो सिंगल ग्रुप वाला हूं, बोथ ग्रुप्स मैं हैंडल नहीं कर पाऊंगा तो मैं तो एक ही ग्रुप दूंगा, ठीक है। हम लोग बोले कर लेना भाई साहब। Atul was the first amongst the four five of us to become a chartered accountant. Why? Because he knew himself. उसने सिर्फ पीयर प्रेशर में आकर या सिर्फ लोगों के कहने सुनने देखने की वजह से बोथ ग्रुप्स का डिसीजन नहीं लिया।
उसने किसी के कहने सुनने की वजह से सिंगल ग्रुप का भी डिसीजन नहीं लिया, और उसने पहले ग्रुप टू दिया था बाय द वे, ठीक है, he did not take group one exams first, उसने पहले ग्रुप टू का एग्जाम दिया था। उसने डिसीजन लिया अपने ऊपर, अपने बेसिस पर कि मैं क्या कर सकता हूं, राइट। द पॉइंट इज कि आपको कैसे पता चलेगा आप क्या कर सकते हो? द क्लासेस आप दोनों ग्रुप्स के साथ में लेना शुरू करो, ठीक है। दोनों ग्रुप्स की क्लासेस जब आप एक बार साथ में लेना शुरू कर दोगे तो थोड़े टाइम बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा कि यार आप कितना टाइम सेल्फ स्टडी को दे पा रहे हो, कि आप आठों सब्जेक्ट्स को एक साथ मैनेज कर पा रहे हो या नहीं कर पा रहे हो, और उसके बाद आप डिसाइड करो कि आप बोथ ग्रुप मटेरियल हो या नहीं हो, ठीक है। ट्रस्ट मी, जो दोनों ग्रुप्स देता है he also does well in life, जो सिंगल ग्रुप देता है he also does well in life. Life में बेहतर करने के लिए अटेम्प्ट्स मैटर नहीं करते हैं, लाइफ में बेहतर करने के लिए आप मैटर करते हो, आपकी नॉलेज मैटर करती है, ठीक है। इस डिग्री के फंदे को अपने गले से निकालकर जल्दी से, जितना जल्दी इसको खत्म कर सकते हो ना कि हाँ डिग्री आ गई हमारे पास, उसके बाद लाइफ पड़ी है आपकी मेहनत करने को यार, वो मेहनत एक्चुअली आपको लाइफ में कहीं लेकर जाएगी। लेकिन अगर आप इस, इस बेवकूफी में पड़े रहोगे ना, सिंगल ग्रुप, बोथ ग्रुप, ये नॉलेज और ये मिस्टेक और यू नो ये एम्बिग्यूइटी और ये टीचर ने ये कैसे बोल दिया कि छोड़ दो और नहीं मैं तो पूरी नॉलेज के साथ पढ़ूंगा और नहीं पहले मैं कॉन्सेप्ट पढ़ूंगा फिर क्वेश्चन करूंगा, अगर ये सब करते रहे तो भाई साहब CA final will be a project, CA intermediate will be a project, और यही हमें नहीं करना है। That's it from my side. Thank you so much. I hope ये सेशन आप लोगों के लिए फ्रूटफुल रहा होगा, आप लोगों ने कुछ ना कुछ इससे जरूर सीखा होगा। एंड आई होप जितनी चीजें मैंने आप लोगों को बताई आप लोग उससे कहीं ना कहीं तो रिलेट कर ही पा रहे होगे, और रिलेट करने के बाद आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्या चीजें करनी चाहिए, क्या चीजें नहीं करनी चाहिए। Thank you so much. This is all that I wanted to share with all of you. Thank you. Take care. Good night.